तो बताइए ए एफ सी महिला एशिया कप दो हज़ार बाईस का आयोजन ये कहां पे किया जाएगा? तो आंसर होगा मुंबई और पुणे में। ए एफ सी मतलब एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन। तो अगले साल भारत में होने वाले महिला एशिया कप के मैच ये मुंबई और पुणे में होंगे। एक्चुअली में पहले ये मैच है ना भुवनेश्वर और अहमदाबाद में होने वाले थे, लेकिन अब बोला गया ये मुंबई और पुणे में होंगे। अच्छा, आप तो ये बताओ दो हज़ार तेईस में जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप होने वाले वो कहां पे होंगे? उड़ीसा में होंगे, उड़ीसा के भुवनेश्वर और राउरकेला में होंगे। और दो हज़ार तेईस में ही आपको याद है आई सी सी मेंस वर्ल्ड कप भी होंगे, वो भी भारत में ही होंगे। और दो हज़ार तेईस में ही भारत जी ट्वेंटी समिट की मेजबानी भी करेगा। और राउरकेला में आपको पता है भारत का सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम बनाया जा रहा है, उसका नाम बिरसा मुंडा के नाम पे रखा गया है। और स्टेडियम से आपको याद होगा पंजाब के मोहाली इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम का नाम बलबीर सिंह सीनियर के नाम पे रखा गया है। और बाईचुंग भूटिया के नाम पे एक स्टेडियम बनाया जा रहा है, कहाँ पे? नामची सिक्किम में। देखो फुटबॉल बॉल से आपको याद होगा फीफा वर्ल्ड कप जो कि दो हज़ार बाईस में होने वाले हैं, कहाँ पे होंगे? कतर दोहा में होंगे। अगर आपसे पूछा जाए पिछला वाला यानी कि दो हज़ार अठारह में जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ था वो कहाँ पे हुआ था? आप जानते हो रशिया में हुआ था। उसको किसने जीता था? फ्रांस ने जीता था। किसको हरा करके? क्रोएशिया को हरा करके। और अगर आपसे पूछा जाए FIFA under seventeen women world cup जो कि दो हज़ार बाईस में होंगे, कहां पे होंगे? भारत में होंगे। उसी तरह से under twenty women world cup कहां पे होंगे? वो कोस्टा रिका में होंगे। ये तो वुमेन्स वर्ल्ड कप की बात हो गई। इसी तरह से अगर आपसे मेंस वर्ल्ड कप के लिए पूछा जाए, जैसे कि FIFA under seventeen men's world cup कहां पे होंगे, तो ये दो हज़ार तेईस में होंगे पेरू में। और under twenty men's world cup कहां पे होंगे, तो ये इंडोनेशिया में होंगे। तो ये भी आपको साथ में याद रखना है। अभी जो कोपा अमेरिका हुआ उसको किसने जीत लिया? अर्जेंटीना ने जीत लिया ब्राजील को हरा करके। और यूरो कप जो अभी हुआ था उसको किसने जीत लिया? इटली ने जीत लिया। फीफा से भी दो पॉइंट याद रखना कि फीफा का हेडक्वार्टर कहां पर है? ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है। और इसके प्रेसिडेंट कौन है? ज्ञानी इन्फेंटिनो है। फिर बताइए अभी हाल ही में I S S F shooting विश्व कप दो हज़ार इक्कीस में पदक तालिका में भारत कौन से स्थान पर रहा? तो आंसर होगा दसवें स्थान पे। अच्छा, पहले तो ये बताओ कि ये I S S F shooting world cup दो हज़ार इक्कीस ये कहां पे हुआ? क्रोएशिया में हुआ। और क्रोएशिया से आपको याद होगा फीफा दो हज़ार अठारह वाला जो रशिया में हुआ था, जिसको फ्रांस ने जीता था, रनर अप रहा था क्रोएशिया। तो इस वर्ल्ड कप की बात करेंगे, शूटिंग वर्ल्ड कप थी, तो इसमें भारत ने चार मेडल जीते हैं टोटल। एक गोल्ड है, एक सिल्वर है और दो ब्रॉन्ज है। एक गोल्ड किसने जीता? राही सरनोबत ने जीता है। और जो सिल्वर है ये संयुक्त रूप से मनु भाकर और सौरभ चौधरी ने जीता है।
और इस तरह से भारत को रैंक मिली है इसमें दसवीं। पहले पहली रैंक किसको मिली है? रशिया को। तो ये भी याद रखना है, यहाँ पे ऐसे भी प्रश्न बन जाता है, रानी सरनोबत का नाम दे देंगे एग्जाम में, बोलेंगे इनका संबंध किस खेल से है, शूटिंग से है। चलो ये बताओ, ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? अभिनव बिंद्रा है। दो हज़ार आठ में जीता था बीजिंग ओलंपिक में इन्होंने। और अभी आपको याद भी होगा तीरंदाजी वर्ल्ड कप जो चल रहा था पेरिस में, उसमें दीपिका कुमारी ने गोल्ड जीता था। एक दिन में तीन गोल्ड जीत करके रिकॉर्ड बनाया था उन्होंने। अच्छा, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? म्यूनिख जर्मनी में है। फिर बताइए, अभी हाल ही में टोक्यो ओलंपिक के लिए पहले भारतीय ज्यूरी के रूप में किसे चुन लिया गया है? तो आंसर होगा पवन सिंह को। तो ये National Rifle Association of India के जॉइंट सेक्रेटरी हैं, यानी कि संयुक्त महासचिव हैं पवन सिंह, जिनको टोक्यो ओलंपिक खेलों के लिए पहले भारतीय ज्यूरी के रूप में चुना गया है। आपकी टोक्यो ओलंपिक स्टार्ट हो चुके हैं, याद रखना। तो टोटल छब्बीस जूरी मेंबर ओलंपिक में भाग ले रहे हैं, जिनमें से छह जापान से हैं और बाकी दूसरे देशों से हैं, जिसमें से एक ये भारत से भी है, पवन सिंह इनका नाम है। अशोक कुमार का नाम आपको याद होगा क्योंकि टोक्यो ओलंपिक में कुश्ती में एम्पायरिंग करने वाले ये एकमात्र भारतीय हैं। कर्णम मलेश्वरी का नाम तो आप जानते ही हो, ओलंपिक में पदक जीतने वाली एकमात्र भारतीय महिला वेटलिफ्टर थी ये, ब्रोंज मेडल जीता था इन्होंने। और चलो बताओ अभी वेटलिफ्टिंग में महिला कैटेगरी में किसने सिल्वर मेडल जीत लिया है? और दिल्ली स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी की पहली वाइस चांसलर भी बन गई हैं कर्णम मलेश्वरी। बाकी देखो अब्दुल्ला शाहिद की बात करेंगे, वैसे तो मालदीव के विदेश मंत्री हैं ये, लेकिन अभी यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली के सेवेंटी सिक्स्थ सेशन का अध्यक्ष इनको बनाया गया है। और अगर मैं आपसे पूछूं डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड के नए अध्यक्ष कौन बन गए, तो आंसर होगा डॉक्टर पैट्रिक अमोथ बन गए हैं। ये केन्या से हैं और केन्या की कैपिटल नैरोबी होती है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर आपको यहीं पे मिलेगा नैरोबी में। और केन्या से एक महिला का नाम आपने जरूर सुना होगा, मार्था कुम का नाम, क्योंकि केन्या की पहली महिला चीफ जस्टिस है ये, अभी बनी है, ये नया अपॉइंटमेंट है, याद रखना। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, हाल ही में विंबलडन ओपन में महिला एकल का खिताब किसने जीत लिया है? तो आंसर होगा एशले बार्टी ने। तो दुनिया की नंबर वन टेनिस प्लेयर हैं ये एशले बार्टी। और ये किस देश की टेनिस प्लेयर है पूछेंगे तो ऑस्ट्रेलिया की टेनिस प्लेयर है। और अभी इन्होंने ही दो हज़ार इक्कीस के विंबलडन ओपन में वुमेन सिंगल का टाइटल जीत लिया है। और इस तरह से इकतालीस सालों के बाद, इकतालीस ईयर के बाद विंबलडन ग्रैंड स्लैम जीतने वाली ये पहली ऑस्ट्रेलियाई महिला बन गई है। कौन? एशले बार्टी। और वैसे अगर बात करोगे व्यक्ति वाइज तो ये इनका दूसरा ग्रैंड स्लैम है। पहला कौन सा था? दो हज़ार उन्नीस में फ्रेंच ओपन जीता था इन्होंने, आपको याद होगा। अच्छा, इन्होंने किसको हराया? जिसको हराया वो नाम भी ध्यान रखो। इस तरह के प्रश्न अगर थोड़ा सा टिपिकल बनाना हुआ ना एग्जाम को, तो इस तरह के प्रश्न डाले जाएंगे। तो किसको हराया? कैरोलिना प्लिस्कोवा को हराया है, जो कि चेक रिपब्लिक की प्लेयर है। तो देखो एक बार मैं आपको फिर से रिवाइज करा देता हूं। इस साल सबसे पहला ग्रैंड स्लैम हुआ था ऑस्ट्रेलियन ओपन, जिसमें वुमेन सिंगल का टाइटल जीता था नाओमी ओसाका ने। और मेन सिंगल का टाइटल किसने जीता? नोवाक जोकोविच ने जीता, जो कि सर्बिया के प्लेयर हैं। नाओमी ओसाका ये जापान की प्लेयर है। उसके बाद फ्रेंच ओपन हुआ था, जिसको रोलैंड गैरोस भी कहते हैं। ये भी याद रखना, मैं बार बार आपको बताता हूँ daily current affairs वाले में, क्योंकि ये प्रश्न एक बार आ चुका है एग्जाम में कि रोलैंड गैरोस ये किसको कहा जाता है? फ्रेंच ओपन को कहा जाता है। तो उसमें वुमेन सिंगल टाइटल जीता था बारबोरा क्रेचिकोवा ने, जो कि चेक रिपब्लिक की है। उसमें भी मेन सिंगल टाइटल किसने जीता था? नोवाक जोकोविच ने, जो कि सर्बिया के प्लेयर है। और अभी हमने देख ही लिया विंबलडन ओपन, जिसमें महिला सिंगल टाइटल एशले बार्टी ने जीत लिया। अब बात आती है इसका पुरुष एकल का खिताब किसने जीता, ये मैं आपको आगे बताऊंगा। अगर आपको पता है तो वीडियो को दो मिनट के लिए पॉज करो और कमेंट बॉक्स में जाकर के बताओ कि हमें पता है इसका आंसर ये होगा। और वैसे एशले बार्टी से आपको बता दूं, इस साल इन्होंने मियामी ओपन टेनिस चैंपियनशिप भी जीती थी, तब भी आपने इनके बारे में पढ़ा होगा। बढ़ते हैं आगे। तो ये लीजिए प्रश्न भी आ गया, बताइए किसने विंबलडन ओपन में मेन सिंगल टाइटल जीत लिया? तो आंसर होगा इसका भी क्या, नोवाक जोकोविच। तो देखो कितना आसान हो गया इसको याद रखना। शुरुआत के तीनों grand slam, Australian Open, French Open, Wimbledon Open में मेन सिंगल का टाइटल किसने जीत लिया? नोवाक जोकोविच ने जीत लिया, जो कि सर्बिया के प्लेयर है और नंबर वन टेनिस प्लेयर है। तो ये तो आपको याद ही रहेगा, है ना। बाकी अलेक्जेंडर ज्वेरेव की बात करेंगे, ये जर्मन के टेनिस प्लेयर हैं। अभी मैड्रिड ओपन में मेन सिंगल टाइटल इन्होंने जीता था, जबकि वुमेन सिंगल टाइटल किसने जीता था? एरिना सबालेंका ने, जो कि बेलारूस की प्लेयर है। बाकी राफेल नडाल, जिन्हें किंग ऑफ क्ले कोर्ट भी कहा जाता है, वैसे ये स्पेन के प्लेयर हैं। अभी इटालियन ओपन में मेन सिंगल टाइटल इन्होंने जीता था। उसके अलावा बारहवीं बार बार्सिलोना ओपन टाइटल भी इन्होंने जीता है। रॉजर फेडरर ये स्विस प्लेयर हैं। देखो मैं आपको बता दूं, यहाँ से साल में चार ग्रैंड स्लैम होते हैं, तीन तो हो चुके हैं आप जानते ही, Australian Open, French Open, Wimbledon Open. अभी एक बाकी है कौन सा, यू एस ओपन। देखो यहाँ से भी स्टैटिक प्रश्न पूछ लिया जाता है कई बार एग्जाम में कि कौन सा ग्रैंड स्लैम किस कोर्ट पे खेला जाता है, इस तरह के प्रश्न। तो याद रखना बड़ा सिंपल है, पहला वाला और आखिरी वाला, यानी कि ऑस्ट्रेलियन ओपन और यू एस ओपन ये हार्ड कोर्ट पे होता है। उसके अलावा फ्रेंच ओपन की बात करेंगे, ये क्ले कोर्ट पे होता है, और विंबलडन ओपन ये आपका ग्रास कोर्ट पे होता है। और ये जो विंबलडन ओपन है ना, इसे लास्ट टाइम दो हज़ार बीस में रद्द कर दिया गया था, ये भी ध्यान रखना। और सबसे पुराना ग्रैंड स्लैम पूछा जाए तो वो यही है, विंबलडन ओपन, याद रहेगा ना। बढ़ते आगे। और हाँ गाइस, एक बार फिर से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ या याद दिला रहा हूँ, वैसे तो आप लोगों ने इसे लाइक और शेयर कर दिया होगा, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट भूल जाते हैं तो याद दिलाना पड़ता है। तो अगर आपको ये सीरीज अच्छी लग रही है, इससे मदद मिलती है ना आपको, तो प्लीज इसे शेयर जरूर करा करें, इसकी मदद जरूर करें। ठीक है, मैं मानता हूँ मदद लेना अच्छा लगता है, लेकिन मदद करके देखें आपको और अच्छा लगेगा, क्योंकि इन वीडियोस पे रेस्पॉन्स बिल्कुल भी नहीं आता है। बहुत मेहनत से, बहुत दिल से तैयार करता हूँ मैं इनको, लेकिन व्यूज नहीं आते हैं, कोई वैल्यू नहीं रह जाती है इनकी, जीरो अंडा।
व्यूज नहीं आते हैं, स्टूडेंट्स नहीं देखते, मतलब ये जीरो है, अंडा है, फ्लॉप है। तो प्लीज़ इसे अपने स्टडी ग्रुप में, जो भी आपका स्टडी ग्रुप हो गया, व्हाट्सअप पे, फेसबुक पे, टेलीग्राम पे, या अपने दोस्तों के साथ में जैसे भी आप शेयर कर सकते हैं, दोस्तों के साथ में तो शेयर कर ही सकते हो ना, फैमिली में पढ़ने वाले बच्चे हैं तो उनके साथ शेयर कर दो। सिर्फ इतना सा सपोर्ट मांग रहा हूँ आप लोगों से। व्हाट्सअप पे स्टेटस है, वहाँ पे आप स्टेटस लगाते हो, एक आध स्टेटस इसको भी लगा दो। हेल्प तो करने से होगी, देखो करना तो पड़ेगा। और हाँ, ये वीडियो खत्म होने के बाद इसकी क्विज भी आप लगा लीजिएगा, क्विज भी अपलोड कर दी जाएगी आपके crack exam एप्लीकेशन पे, ताकि आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सको। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में कोपा अमेरिका दो हज़ार इक्कीस का खिताब किसने जीत लिया है? तो आंसर होगा अर्जेंटीना ने। और इसमें अर्जेंटीना ने फाइनल में किसको हराया? ब्राजील को हराया है। और पिछले अट्ठाईस साल में पहली बार अर्जेंटीना ने कोई बड़ा खिताब जीता है। और इसमें लियोनेल मेसी ने, जिन्होंने रिकॉर्ड छह बार FIFA world player of the year का खिताब जीता है, उन्होंने अपनी राष्ट्रीय टीम के साथ अपनी पहली ट्रॉफी जीती है। और ये खेला कहाँ पे गया था? खेला भी ये ब्राजील में ही गया था और ब्राजील के साथ ही खेला हो गया। ब्राजील हार गया, अर्जेंटीना जीत गया। कोपा अमेरिका एक साउथ अमेरिकन फुटबॉल चैंपियनशिप है। तो सिंपल सा आपको क्या याद रखना है, किसने जीता? अर्जेंटीना ने। किसको हराया? ब्राजील को हराया। कहाँ पे हुआ था? ब्राजील में ही हुआ था। और इसमें बेस्ट प्लेयर रहे लियोनेल मेसी, जो कि अर्जेंटीना के हैं, और ब्राजील के जो नेमार है उनको भी बेस्ट प्लेयर चुना गया, यानी कि दोनों को बेस्ट प्लेयर चुना गया। बाकी बेस्ट गोलकीपर चुना गया एमिलियानो मार्टिन्स को, और फेयर प्ले का प्ले का अवार्ड मिला ब्राजील को। देखो अर्जेंटीना की बात करेंगे तो अर्जेंटीना की कैपिटल ब्यूनस आयर्स है, और अर्जेंटीना में जो घास के मैदान है उनको क्या कहते हैं? पंपास। और यहाँ पे जो मरुस्थल मिलेगा आपको उसको कहते हैं पेटागोनिया का मरुस्थल। अच्छा, साउथ अमेरिका में है ना ये, साउथ अमेरिका की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एकांगुआ है, और ये आपको अर्जेंटीना में ही मिलेगी, ये भी ध्यान रखना। अच्छा बताइए, हाल ही में यूरो कप दो हज़ार बीस का खिताब किसने जीत लिया है? तो आंसर होगा इटली ने। तो अभी हाल ही में इटली ने इंग्लैंड को हरा करके यूरो कप दो हज़ार बीस चैंपियनशिप जीत ली है। और फाइनल में किसको हराया था? इंग्लैंड को हराया था। याद रखना, फुटबॉल का दूसरा सबसे बड़ा खिताब इसे कहा जाता है। पहला फीफा वर्ल्ड कप को कहा जाता है, और फीफा वर्ल्ड कप जो दो हज़ार बाईस में होने वो कहाँ पे होने? कतर दोहा में होने हैं। यूरो कप दो हज़ार बीस जीत लिया, याद रखना किसने? इटली ने इंग्लैंड को हरा करके, ये इंग्लैंड में ही हुआ था। और अभी हमने पढ़ा था कोपा अमेरिका दो हज़ार इक्कीस, ये ब्राजील में हुआ था, जीत लिया अर्जेंटीना ने ब्राजील को ही हरा करके। उसके अलावा यहाँ पे आपको बता दूं कि इटली के लियोनार्दो यूरो कप में गोल करने वाले सबसे उम्रदराज व्यक्ति भी बन गए। अच्छा बताओ, महिला एशिया कप दो हज़ार बाईस ये कहाँ पे होंगे? होंगे तो भारत में, लेकिन भारत में भी कहाँ पे? इनके वेन्यू चेंज हो गए अभी, तो ये मुंबई और पुणे में होंगे। देखो यूरो कप की बात करें जनरल तो इसकी स्टार्टिंग होती है कब? नाइनटीन फिफ्टी एट में। सबसे ज्यादा स्पेन और जर्मनी ने ये जीते हैं तीन तीन बार। यूरो कप ये चार साल में एक बार होता है, और पिछला वाला दो हज़ार सोलह वाला किसने जीता था? पुर्तगाल ने जीता था। इटली ने जीता है तो इटली की कैपिटल रोम है। चलो बताओ रोम ये किस नदी के किनारे स्थित है?
टाइबर नदी के किनारे। और आपको याद होगा विसुवियस और एटना ज्वालामुखी ये आपको मिलेगी इटली में ही। और इटली की जो कैपिटल है रोम, यहाँ पे हेडक्वार्टर है किसका? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का, जिसकी स्थापना होती है सोलह अक्टूबर नाइनटीन फोर्टी फाइव को। और इसीलिए तो सोलह अक्टूबर को हम लोग वर्ल्ड फूड डे के रूप में मनाते हैं। और इटली रोम में ही आपको वर्ल्ड फूड प्रोग्राम का हेडक्वार्टर भी मिल जाएगा, जिसने दो हज़ार बीस का नोबेल शांति पुरस्कार जीता था। अच्छा, फुटबॉल से संबंधित और भी महत्वपूर्ण कप हैं जो आपको पता होने चाहिए, जैसे कि पूछा जाता है क्योंकि इस तरह के एग्जाम में कि डूरंड कप का संबंध किस खेल से है, रोवर्स कप का संबंध किस खेल से है, चलो बताओ संतोष ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है, सुब्रतो मुखर्जी कप का संबंध किस खेल से है, अरे यही बता दो मर्डेगा कप का संबंध किस खेल से है, आशुतोष मुखर्जी कप आपने सुना होगा, इसका संबंध किससे है, अरे सबका संबंध किससे? फुटबॉल से ही है। और अगर आपसे पूछा जाए अजलान शाह कप का संबंध किससे है, तो ये फुटबॉल नहीं होगा, इसका संबंध है हॉकी से। अच्छा बताइए अभी विंबलडन की जूनियर चैंपियनशिप को किसने जीत लिया? तो आंसर होगा समीर बनर्जी ने। तो अभी भारतीय मूल के अमेरिकी हैं ये समीर बनर्जी, और इन्होंने विंबलडन की जूनियर चैंपियनशिप में खिताब जीतकर इतिहास रच दिया है। तो इनका नाम आपको याद रखना है। वैसे अभी विंबलडन ओपन दो हज़ार इक्कीस का जो पुरुष एकल का खिताब वो किसने जीता था? नोवाक जोकोविच ने। और इसमें महिला एकल का खिताब जीता है एशले बार्टी ने, जो कि ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर है। नोवाक जोकोविच वो सर्बिया के प्लेयर है। विंबलडन ओपन मैंने आपको बताया था सबसे पुराना ये ग्रैंड स्लैम है और लास्ट ईयर इसी को रद्द किया गया था। किस कोर्ट पे खेला जाता है? तो ये ग्रास कोर्ट पे खेला जाता है, ध्यान रखना। अच्छा चलिए बताइए, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जून महीने के लिए आई सी सी महिला प्लेयर ऑफ the month के रूप में किसे नामित किया गया? तो आंसर होगा सोफी एक्लेस्टोन को। देखो आपको पता है इस साल आई सी सी ने एक नया अवार्ड शुरू किया था, I C C player of the month, और अभी जून महीने तक के लिए यानी कि टोटल छह महीनों तक के लिए ये अवार्ड घोषित किए जा चुके हैं, पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए। तो एक महीने में दो नाम आपको याद रखने हैं, आप टोटल बारह नाम हो गए, बारह नाम आपको याद रखने हैं, क्योंकि यहां से आपके एग्जाम में प्रश्न आएगा, एक नंबर पक्का समझो आप। तो पहले तो इस प्रश्न पे चर्चा कर लेते हैं। अभी जून महीने के लिए I C C women's player of the month चुना गया सोफी एक्लेस्टोन को, ये इंग्लैंड की प्लेयर है। और इंग्लैंड से याद रखना इंग्लैंड की एक और प्लेयर है टेमी ब्यूमोंट, जिन्हें फरवरी मंथ के लिए I C C women player of the month चुना गया था। जबकि पुरुष वर्ग में बात करेंगे तो न्यूजीलैंड के डेवॉन कॉनवे को चुना गया है। चलो एक बार मैं आपको सभी रिवाइज करा देता हूं जनवरी से जून तक। देखो जनवरी की बात करते हैं तो इसमें पुरुष का खिताब जीता था ऋषभ पंत ने, महिलाओं का खिताब जीता था शबनम इस्माइल ने जो कि साउथ अफ्रीका की हैं। फरवरी में पुरुषों का खिताब जीता आर अश्विन ने, महिलाओं का जीता टेमी बेमोन ने जो कि इंग्लैंड की है। मार्च महीने में बात करेंगे तो पुरुषों में विजेता रहे या पुरुष खिताब जीता भुवनेश्वर कुमार ने और महिलाओं में जीता लिजेल ली ने जो कि साउथ अफ्रीका से हैं। अप्रैल की बात करेंगे बाबर आजम, पुरुषों में बाबर आजम विजेता रहे, पाकिस्तान के हैं, और महिलाओं में ये खिताब जीता किसने? एलिसा हेली ने जो कि ऑस्ट्रेलिया की हैं। फिर मई की बात करेंगे पुरुषों में ये खिताब जीता मुशफिकुर रहीम ने जो कि बांग्लादेश के हैं, और महिलाओं में कैथरीन ब्राइस जो कि स्कॉटलैंड की है। और जून का हम लोगों ने देख लिया, महिलाओं का खिताब जीता सोफी एक्लेस्टोन ने और पुरुषों का जीता डेवॉन कॉनवे ने। डेवॉन कॉनवे ये न्यूजीलैंड के प्लेयर हैं। तो ये नाम आपको याद रखने हैं। कैसे याद होंगे? बार बार रिवीजन करते रहो, बार बार नामों को पढ़ते रहो। और इनका आपके लिए, केवल आपके लिए इनका क्विज बना करके मैंने crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है, ताकि आप जब भी समय मिले आपके पास पूरे चौबीस घंटे में, जब भी एक आध दो मिनट पाँच मिनट आपके पास फ्री हो तो वो एप्लीकेशन खोल के बैठ जाओ, ये क्विज लगाओ, एक से दो मिनट लगेंगे आपको। बार बार लगाओगे, बार बार लगाओगे, बार बार लगाओगे तो वो नाम आपको याद होते चले जाएंगे। करके देखना, सच बोल रहा हूँ। अच्छा बताइए, हाल ही में किसने यूरो दो हज़ार बीस गोल्डन बूट जीता है? तो आंसर होगा क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने। तो पुर्तगाल के कप्तान है और आधुनिक समय के महान खिलाड़ी हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो, जिन्होंने यूरो दो हज़ार बीस गोल्डन बूट जीता है। और केवल चार गेम खेलने के बावजूद रोनाल्डो ने ये शीर्ष सम्मान हासिल किया, क्योंकि उन्होंने पांच गोल किए थे। अभी यूरो कप दो हज़ार बीस हुआ था, किसने जीता था? इटली ने। हारा कौन था? इंग्लैंड। इसके अलावा इटली के जो गोलकीपर हैं जियान लुइगी डोनारुम्मा, उनको प्लेयर ऑफ the tournament चुना गया, ये भी याद रखना। कोपा अमेरिका किसने जीता था? कोपा अमेरिका दो हज़ार इक्कीस अर्जेंटीना ने जीता था ब्राजील को हरा करके, ब्राजील में हुआ था ये। और फीफा वर्ल्ड कप दो हज़ार बाईस होगा कतर दोहा में। फीफा का हेडक्वार्टर ज्यूरिख स्विट्जरलैंड, इसके अध्यक्ष ज्ञानी इन्फेंटिनो। बताइए किस राज्य ने मुख्यमंत्री कर्म तत्पर अभियान को शुरू किया? तो आंसर होगा उड़ीसा ने। तो शहरी गरीबों को रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए उड़ीसा सरकार ने ये मुख्यमंत्री कर्म तत्पर अभियान को शुरू किया है और इसी को मुक्ता योजना भी कहते हैं। तो इस योजना के तहत तूफानी जल निकासी, वर्षा जल संचयन, हरित आवरण, स्वच्छता में वृद्धि, सामुदायिक केंद्रों का निर्माण आदि जैसी गतिविधियां शुरू की जाएगी। और इसका मुख्य उद्देश्य यही है, शहरी गरीबों को रोजगार उपलब्ध कराना। आप कह सकते हो कि यह अभियान शहरी क्षेत्रों के लिए नरेगा योजना का काम करेगा। देखो उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर है, नवीन पटनायक यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और बेबी रानी मौर्य यहाँ की गवर्नर हैं। और भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की तटीय झील यहीं पे आपको मिलेगी, जिसका नाम है चिल्का लेक। और चिल्का लेक में एक अभ्यारण्य आपको मिलेगा जिसे कहते हैं नलबाना पक्षी अभ्यारण्य। और बताओ नल सरोवर ये कहाँ पर है? ये आपको मिलेगा गुजरात में। फिर बताइए अभी हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य में हेल्थ ए टी एम स्थापित करने की योजना बनाई है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। हेल्थ ए टी एम क्या होते हैं? तो जैसे कि एक मशीन लगी होती है जिसके जरिए आप body mass index, blood pressure, body fat, pulse rate, शरीर का तापमान कितना है, शरीर में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है, वजन कितना है, मेटाबॉलिक एज कितनी है, मतलब ये सारी चीजें आपको पता चल सकेगी इसके थ्रू।
ताकि आपको ये पता चल जाए कि कमी कहाँ पर है, ताकि फिर उसे सही करने पे आप ध्यान दे सकें। तो अभी उत्तर प्रदेश की सरकार इस तरह के हेल्थ ए टी एम लगाएगी पूरे उत्तर प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं को बेहतर करने के लिए। और आपको याद होगा इस तरह का भारत का पहला हेल्थ ए टी एम भी कहाँ पे लगाया गया था? उत्तर प्रदेश के लखनऊ रेलवे स्टेशन पे। और लखनऊ में ही अभी हमारे जो प्रेसिडेंट हैं रामनाथ कोविंद, उन्होंने डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन भी किया था लखनऊ में ही। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? लखनऊ इसकी कैपिटल है यू पी की, जो कि गोमती नदी के किनारे स्थित है। और ये निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी किसकी? रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की। यहाँ की गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल है। और मुख्यमंत्री तो आप जानते ही हो योगी आदित्यनाथ। अच्छा बताइए, हाल ही में किस राज्य ने रायतु भरोसा चैतन्य यात्रा ये आयोजित की? तो आंसर होगा आंध्र प्रदेश ने। आंध्र प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं क्या नाम रहे? जगन मोहन रेड्डी। तो उन्होंने अभी ई फसल और भी कई अन्य कृषि मुद्दों पर किसानों के बीच में जागरूकता पैदा करने के लिए ये रायतु भरोसा चैतन्य यात्रा आयोजित की है। मतलब किसानों में जागरूकता फैलाने के लिए है ये अभियान। इसमें किसानों को बीज के बारे में, कीटनाशक के बारे में, फसल के बारे में बताया जाएगा। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं, इसी साल हमने पढ़ा था कि मुख्यमंत्री स्कॉच ऑफ the year का अवार्ड किसे मिला था? जगन मोहन रेड्डी को ही मिला था। और यहाँ के जो गवर्नर है ना विश्वभूषण हरिचंद्रन, उनको कलिंग रत्न पुरस्कार मिला था। और आंध्र प्रदेश से एक बच्ची का नाम याद रखना, ऋत्विका श्री, मात्र नौ साल की बच्ची है ये और कक्षा दूसरी में पढ़ती हैं। और अभी अफ्रीका महाद्वीप की जो सबसे ऊंची पर्वत चोटी है माउंट किलीमंजारो, उसको फतेह करने वाली एशिया की सबसे कम उम्र की ये लड़की बनी थी। और किलीमंजारो पूछ लिया जाए आपसे कि ये किस देश में है, तो तंजानिया में है। और देखो किसानों से रिलेटेड कुछ योजनाएं मैं आपको बताता हूँ जो भी चर्चा में रही, जैसे कि प्रधानमंत्री किसान योजना। पहले तो ये बताओ इसकी शुरुआत कब होती है? चौबीस फरवरी दो हज़ार उन्नीस को उत्तर प्रदेश के गोरखपुर से इसको शुरू किया गया था। ये वही है जिसमें किसानों को हर साल दो दो हजार रुपए करके, मतलब तीन किश्तों में टोटल छह हजार रुपए दिए जाते हैं। और इसी योजना के तहत किस जिले को शीर्ष राष्ट्रीय पुरस्कार मिला था? तो आंध्र प्रदेश के अनंतपुर को। अभी पश्चिम बंगाल ने भी कृषक बंधु योजना शुरू की है, शुरू नहीं की मतलब फिर से लॉन्च किया। पहले इसमें पांच हजार रुपए दिए जाते थे किसानों को, अब दस हजार रुपए दिए जाएंगे, ऐसा है ये। और याद रखना सबसे नया जो हाई कोर्ट बना है वो अमरावती हाई कोर्ट है, ये आपको आंध्र प्रदेश में मिलेगा। और कई बार एग्जाम में पूछा जाता है कुचिपुड़ी ये क्लासिकल नृत्य है कहाँ का? आंध्र प्रदेश का ही है। इसे ही मटका नृत्य या थाल नृत्य भी कहा जाता है, ध्यान ध्यान रखना ये। अच्छा बताइए अभी किस राज्य सरकार ने एक टाइगर कॉरिडोर विकसित करने की योजना बनाई? तो आंसर होगा राजस्थान ने। और आपको याद होगा अभी भारत का बावनवां और राजस्थान का चौथा टाइगर रिजर्व बन गया रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, जो कि आपको मिलेगा राजस्थान के बूंदी में। और ये जो अभ्यारण्य है, ये जो टाइगर रिजर्व है, ये रणथंभौर टाइगर रिजर्व और मुकुंदरा टाइगर रिजर्व के बीच में स्थित है। तो अब राजस्थान की सरकार इन तीनों टाइगर रिजर्व को आपस में जोड़ने के लिए एक टाइगर कॉरिडोर विकसित करेगी। अच्छा, टाइगर से आपको याद आना चाहिए अंतर्राष्ट्रीय टाइगर दिवस कब मनाया जाता है? उनतीस जुलाई को। और टाइगर की संख्या को डबल करने का लक्ष्य कब का है? दो हज़ार बाईस का है। लेकिन समय से पहले किसने डबल कर लिया? पीलीभीत टाइगर रिजर्व ने, जो कि उत्तर प्रदेश का है, और इसीलिए इसे टी एक्स टू अवार्ड भी मिला था, याद होगा आपको। और भारत में बाघ जनगणना के अनुसार टोटल कितने बाघ हैं? दो हज़ार नौ सौ सरसठ। सबसे ज्यादा है मध्य प्रदेश में पाँच सौ छब्बीस है, फिर कर्नाटक में है पाँच सौ चौबीस। और अभी आपको याद होगा हमने पढ़ा था अफ्रीका से चीतों को ला रहे हैं भारत में, किस नेशनल पार्क में लाएंगे? कूनो नेशनल पार्क। तो कूनो नेशनल पार्क से प्रश्न बन गया कहां पर है? मध्य प्रदेश में है। बाकी देखो राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर है, जिसको पिंक सिटी बोलते हैं। अभी वर्ल्ड हेरिटेज साइट का इसे दर्जा भी मिला था। और राजस्थान में आपको दो रामसर स्थल भी मिलेंगे, ये भी याद रखना, एक तो सांभर लेक और एक केवलादेव अभ्यारण्य। वैसे भारत में टोटल रामसर साइट कितनी है? बयालीस है। और बयालीसवीं अभी बनी थी कौन सी? लद्दाख में तसोकर झील। रामसर स्थल कहाँ पर है? ईरान में है। वहीं पर दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को रामसर कन्वेंशन पर हस्ताक्षर हुए थे, जिसका उद्देश्य क्या है? दलदली भूमि यानी कि वेटलैंड साइट्स का संरक्षण करना। और भारत की पहली रामसर साइट कौन सी है? उड़ीसा की चिल्का लेक है। वैसे अभी जैव ईंधन नीति को लागू करने वाला पहला राज्य भी आपका राजस्थान ही है। और जीनोम सीक्वेंसिंग वाला भारत का पहला राज्य भी आपका बना था राजस्थान। अच्छा, पक्षी की स्वर्ग भूमि किसे कहते हैं? केवलादेव खाना पक्षी विहार को कहते हैं, जो कि राजस्थान के भरतपुर में आपको मिलेगा। अच्छा चलो आप तो ये बताओ टाइगर मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है? तो याद रखना कैलाश सांखला को कहा जाता है। तो आपके लिए तो कुछ प्रश्न बचा ही नहीं। चलो आप सिंपल सा प्रश्न का जवाब दे दो, बर्ड मैन ऑफ इंडिया किसको कहते हैं? फिर बताइए हाल ही में किस राज्य सरकार ने नई जनसंख्या नीति दो हज़ार इक्कीस तीस लाने की योजना की घोषणा की है? तो आंसर होगा उत्तर प्रदेश ने। तो अभी उत्तर प्रदेश सरकार ने विश्व जनसंख्या दिवस के मौके पर नई जनसंख्या नीति दो हज़ार इक्कीस तीस लाने की घोषणा की है। और इस नई नीति में दो हज़ार छब्बीस तक जन्म दर को प्रति हजार आबादी पर दो पॉइंट एक परसेंट और वर्ष दो हज़ार तीस तक एक पॉइंट नौ परसेंट तक लाने का लक्ष्य रखा गया है। और इसके अलावा बोला गया कि दो से ज़्यादा बच्चे वाले लोग स्थानीय निकाय चुनाव नहीं लड़ सकते हैं और जिनकी दो संतानें हैं उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सरकारी सुविधाएं और प्रोत्साहन दिए जाएंगे। अच्छा, एन डी आर एफ की पहली महिला टुकड़ी ये कहाँ पे तैनात की गई थी पूछा जाएगा तो उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश के गढ़मुक्तेश्वर में।
और आपको याद होगा शहीद अशफाक उल्लाह खान प्राणी उद्यान का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था? उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में। और अभी गोरखपुर टेराकोटा को जी I tag भी मिला था। वैसे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री तो योगी आदित्यनाथ, लखनऊ इसकी कैपिटल है जो कि गोमती नदी के किनारे स्थित है। लखनऊ ही आपका निर्वाचन क्षेत्र कॉन्स्टिट्यूएंसी है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की और गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। अच्छा बताइए, हाल ही में किस राज्य ने मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन विधवा सहायता योजना शुरू की? तो आंसर होगा असम सरकार ने। तो अभी असम के जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा, उन्होंने उन विधवाओं को जिनके पति का अभी कोविड नाइन्टीन के कारण निधन हो गया, उनके लिए मुख्यमंत्री कोविड नाइन्टीन विधवा सहायता योजना शुरू की है। तो इस योजना में उन सभी विधवाओं को ढाई लाख रुपए की एक मुश्त वित्तीय सहायता दी जाएगी। और याद रखना, इस योजना का लाभ उन्हीं को मिलेगा जिनके परिवार की वार्षिक आय पांच लाख रुपए से कम है। अभी उड़ीसा ने आपको याद होगा मुख्यमंत्री कर्म तत्पर अभियान शुरू किया था। उत्तराखंड ने वात्सल्य योजना शुरू की। छत्तीसगढ़ ने महतारी दुलार योजना शुरू की थी। अच्छा, विधवा से आपको याद आता होगा एक इंटरनेशनल विडो डे होता है, कब मनाते हैं? तेईस जून को। तेईस जून को एक और इम्पोर्टेंट डे मनाते हैं हम, बताओ चलो कमेंट बॉक्स में कौन सा डे। और अगर आपसे पूछा जाए भारत का पहला तेल का कुआं ये कहाँ पे खोदा गया था? ये असम के डिगबोई में। अभी असम ने ही शिशु सेवा योजना को भी शुरू किया था। बताइए अभी हाल ही में किसने भारत की पहली फास्टैग या यू पी आई आधारित पार्किंग सुविधा को शुरू किया है? तो आंसर होगा दिल्ली मेट्रो रेल कॉर्पोरेशन ने। तो अभी दिल्ली मेट्रो ये फास्टैग बेस्ड पार्किंग सुविधा शुरू करने वाली पहली मेट्रो बन गई है। तो इससे क्या होगा? इससे ये कैशलेस हो गई है और इससे समय की भी बचत होगी। अच्छा, अभी दिल्ली मेट्रो से ही आपको याद होगा कि दिल्ली मेट्रो को outstanding civil engineering achievement award दो हज़ार बीस मिला था। अच्छा, आप तो ये बताओ कि मेट्रो मैन ऑफ इंडिया किसको कहा जाता है? श्रीधरन को कहा जाता है। और फास्टैग की बात हुई है यहाँ पे, चलो ये बताओ फास्टैग जो है किस प्रिंसिपल पे काम करता है? तो रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन के सिद्धांत पे काम करता है फास्टैग। फास्टैग तो मतलब समझते हो ना, आपकी गाड़ियों में लगा होता है, कार वगैरह पे, फोर व्हीलर वगैरह पे। जब आप टोल प्लाजा को पार करते हो तो पहले तो लंबी लंबी लाइनें लगी रहती थी, अभी आपकी विंड शील्ड होती है जो आगे की, अभी आपके कार के आगे का जो कांच होता है उसके ऊपर फास्टैग लगा हुआ होता है, तो ये वही फास्टैग है। चलो फिर आप एक और प्रश्न का जवाब दो कि भारत की पहली मेट्रो ये कौन सी थी? कोलकाता मेट्रो थी, नाइनटीन एट्टी फोर में शुरू हुई थी। और अगर आपसे पूछा जाए भारत की पहली अंडर अंडर वाटर मेट्रो ये कौन सी है? कोलकाता मेट्रो ये किस नदी के नीचे? हुगली नदी के नीचे। और अगर आपसे पूछा जाए बारह हजार हॉर्स पावर का रेलवे इंजन ये कहाँ पे तैयार हुआ? मधेपुरा रेल कोच फैक्ट्री, जो कि आपको मिलेगी बिहार में। और किसकी मदद से बनाया गया? फ्रांस की मदद से। फ्रांस की एक कंपनी है अल्टसोम, उसकी मदद से। अच्छा, क्या कोई मेट्रो रेल जोन में शामिल है? तो आंसर होगा यस। कौन सा? कोलकाता मेट्रो। इसे दो हज़ार दस में सत्रहवां सेवनटीन्थ रेलवे जोन बनाया गया था। वैसे टोटल रेलवे जोन हमारे अट्ठारह हैं, अभी अट्ठारह बना था कौन सा?
साउथ कोस्ट रेलवे, जिसका मुख्यालय आपको मिलेगा विशाखापत्तनम में। फिर बताइए अभी हाल ही में दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल सैंड कैसल का निर्माण ये कहाँ पे किया गया? तो आंसर होगा डेनमार्क में। तो दुनिया का सबसे ऊंचा रेत महल बनाया गया है अभी डेनमार्क में। इसकी ऊंचाई कितनी है? इक्कीस पॉइंट एक छह मीटर, यानी कि उनसठ पॉइंट चार फीट। किसने बनाया? विल्फ्रेड स्टीजर ने, और इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज भी किया गया है। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं, भारत के फेमस सैंड आर्टिस्ट का नाम बताओ, तो आंसर क्या होगा? सुदर्शन पटनायक, उड़ीसा के हैं ये। और आपको याद होगा इन्हें Italian golden sand art award भी मिला था और ये अवार्ड पाने वाले ये पहले भारतीय बने थे। बाकी डेनमार्क की बात है, देखो डेनमार्क की कैपिटल क्या है? कोपेनहेगन है। कोपेनहेगन से कहा गया था कि कुछ वर्षों में ये पानी में डूब जाएगा और इसीलिए डेनमार्क की सरकार एक कृत्रिम आइलैंड, एक आर्टिफिशियल आइलैंड बना रही है जो कि दो हज़ार सत्तर तक बनके तैयार हो जाएगा और इसकी कैपेसिटी पैंतीस हज़ार लोगों की होगी। और इसका नाम याद रखो आप, तो नाम क्या होगा? लिनेट होम इसका नाम होगा। आपको याद होगा अभी international solar alliance framework agreement में संशोधन लागू होने के बाद डेनमार्क इस समझौते की पुष्टि करने वाला पहला देश बना था। और डेनमार्क की कैपिटल डेनिश क्रोन है, प्रधानमंत्री मेटे फ्रेडरिक्सन है। अच्छा ये बताओ डेनमार्क किस प्रायद्वीप पर है? तो जूटलैंड प्रायद्वीप पर स्थित है। और अगर आपसे पूछा जाए कि उत्तरी अमेरिका में किस द्वीप पर डेनमार्क का राजनीतिक अधिकार है, तो ग्रीनलैंड पर। दुनिया का सबसे बड़ा आइलैंड भी कौन सा है? ग्रीनलैंड ही है। और इसी तरह से आप याद रखना हिंद महासागर में रीयूनियन द्वीप पर किसका अधिकार है? फ्रांस का अधिकार है। ये तो आपको मेरे ख्याल से पता भी होगा। बढ़ते हैं आगे। अच्छा बताइए भारत का पहला समुद्री मध्यस्थता केंद्र ये कहाँ पे बनेगा? तो ये बनेगा गांधीनगर में। और याद रखना ये देश में अपनी तरह का पहला केंद्र होगा जो कि समुद्री और शिपिंग क्षेत्र से संबंधित विवादों में मध्यस्थता की कार्रवाई का प्रबंधन करेगा। वैसे तो भारत में वर्तमान में पैंतीस से ज़्यादा मध्यस्थता संस्थान हैं, पर इनमें से कोई भी समुद्री क्षेत्र से संबंधित विवादों को नहीं देखता है। मतलब क्या हो गया कहने का कि समुद्री क्षेत्र में दो पक्षों के बीच में कोई विवाद हो गया मान लो, तो ये उन्हें हल करने का काम करेगा, ये मतलब हो गया इसका। तो कहाँ बनेगा? गुजरात के गांधीनगर में। अच्छा आप तो ये प्रश्न का जवाब दो, भारत का सबसे बड़ा स्टेडियम ये कहाँ पे बना है या ये कौन सा है, कहाँ पर है, यूं बताओ। बताइए अमेजन भारत के किस राज्य में अपना पहला डिजिटल केंद्र लॉन्च करेगा? तो आंसर होगा गुजरात में ही। तो अमेजन ने भारत में गुजरात के सूरत में अपना पहला डिजिटल सेंटर लॉन्च किया है, जो कि कंपनी के द्वारा दो हज़ार पच्चीस तक भारत के एक करोड़ छोटे और मझोले उद्योगों को डिजिटल बनाने की पहल का एक हिस्सा है। अभी दुनिया के सबसे वैल्यूएबल ब्रांड की रैंकिंग आई थी, उसमें टॉप पर रहा था अमेजन। अमेजन के संस्थापक कौन है? जेफ बेजोस हैं और ब्लूमबर्ग के अनुसार ये सबसे रिचेस्ट पर्सन भी है। इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन यू एस में मिलेगा आपको। इसकी स्थापना होती है नाइनटीन नाइंटी फोर में। इनकी जो स्पेस कंपनी है उसका नाम क्या है? ब्लू ओरिजिन नाम है। अभी अमेजन के सी ई ओ बन गए नए एंडी जैसी उनका नाम है।
अच्छा बताइए, हाल ही में भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन का उद्घाटन कहां पे किया गया? तो आंसर होगा देहरादून में। तो उत्तराखंड के देहरादून के देवबन इलाके में करीब पचास विभिन्न प्रजातियों वाले भारत के पहले क्रिप्टोगैमिक गार्डन का उद्घाटन किया गया है। अच्छा, क्रिप्टोगैमिक मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है वैसे तो छिपा हुआ प्रजनन, मतलब ये ऐसे पौधे होते हैं जिनमें बीज से प्रजनन नहीं होता है, बल्कि उनके प्रजनन बीजाणुओं यानी कि स्पोर्स की सहायता से होते हैं। मतलब उनमें कोई बीज नहीं होता, कोई फूल पैदा नहीं होता, वो गैर बीज वाले पौधे होते हैं। उदाहरण के तौर पे शैवाल ले लीजिए, काई हो गया, फर्न, कवक, लाइकेन आदि। और कवक से आपको याद होगा भारत का पहला कवक यानी कि लाइकेन पार्क ये कहाँ पे बना है? उत्तराखंड के पिथौरागढ़ के मुनस्यारी में। और अगर आपसे पूछा जाए ना कि देश का पहला मॉस गार्डन कहाँ पे खोला गया, तो ये भी उत्तराखंड के नैनीताल जिले में खुला है। और रुको रुको, उसके अलावा अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का पहला पॉलिनेटर पार्क कहाँ पे खुला है, तो वो भी उत्तरा उत्तराखंड में खुला है। और भी कुछ मैं आपको बताऊं बताऊं क्या, मैं तो आपसे पूछूंगा, बताओ किस राज्य में देश की पहली सौर ऊर्जा सोलर एनर्जी से चलने वाली एक छोटी ट्रेन का उद्घाटन हुआ था? तो केरल में। और आपसे पूछा जाए पूर्वी भारत का पहला स्किल यूनिवर्सिटी कौशल विश्वविद्यालय ये कहाँ पे खुला है? तो ये असम में खुला है। अच्छा, भारत की सबसे लंबी मालगाड़ी ट्रेन कौन सी है? क्या नाम है? वासुकी उसका नाम है। दो सौ पचानवे डब्बे इसमें थे, इसकी लंबाई थी तीन पॉइंट पाँच किलोमीटर। वैसे आप जानते ही हो विश्व का सबसे बड़ा cricket stadium Narendra Modi stadium है, गुजरात के अहमदाबाद में है। मोटेरा स्टेडियम का नाम था, इसका नाम बदल करके प्रधानमंत्री के नाम पर रख दिया गया। चलो बताओ भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम ये कहाँ पे बन रहा है? और पूछा जाए आपसे भारत का पहला अपंग क्लिनिक कहाँ पे खुला है, तो चंडीगढ़ में खुला है, तो ये भी ध्यान रखना आप। और वैसे उत्तराखंड के नए मुख्यमंत्री बन गए अभी, पुष्कर सिंह धामी उनका नाम है। फिर बताइए हाल ही में किसने नागपुर में भारत के पहले निजी एल एन जी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन किया? तो आंसर होगा नितिन गडकरी ने। नितिन गडकरी ये केंद्रीय सड़क परिवहन व राजमार्ग मंत्री हैं, जिनका निर्वाचन क्षेत्र है नागपुर। और अभी नागपुर में ही भारत के पहले निजी एल एन जी सुविधा संयंत्र का उद्घाटन इन्होंने कर दिया है। और एक बार चालू होने के बाद नागपुर में ये एल एन जी फिलिंग station व्यावसायिक आधार पर संचालित होने वाला पहला संयंत्र होगा, पहला प्लांट होगा। अच्छा, बात एल एन जी की हुई है ना, एल एन जी में क्या क्या होता है याद रखना, प्रोपेन होता है और ब्यूटेन होता है। सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न जो एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है कि एल एन जी में, यानी कि एल एन जी मतलब लिक्विफाइड नेचुरल गैस, जो आपका गैस सिलेंडर होता है, उसमें जो स्मेल आती है वो स्मेल किसके कारण आती है? इथाइल मरकैप्टन के कारण आती है, याद रखना। और बताइए hundred percent L P G collection वाला, और याद रखना hundred percent L P G connection वाला पहला राज्य कौन सा बन गया? हिमाचल प्रदेश बन गया। और सी एन जी कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, इसमें मीथेन होती है, जैसे आप सी एच फोर बोलते हो, इसी को मार्स गैस भी कहते हैं। बाकी धर्मेंद्र प्रधान ये नए शिक्षा मंत्री बन गए। धर्म ही शिक्षा है, शिक्षा ही धर्म है, ऐसे याद किया था। अश्विनी वैष्णव, माता ने बुलाया है, माता के जाना है। अश्विनी वैष्णव, चलो बुलावा आया है, माता ने बुलाया है, रेल से बुलाया है। तो रेल मंत्री हरदीप सिंह पुरी, पेट्रोलियम व नेचुरल गैस मंत्रालय इनके पास है। और doctor Bhimrao Ambedkar international airport ये आपको नागपुर में ही मिलेगा। और भीमराव अंबेडकर जी की समाधि स्थल को कहते हैं चैत्रा भूमि, याद रखना ये भी। फिर बताइए हाल ही में किस राज्य सरकार ने आस्था और संस्कृति के लिए एक नया विभाग बनाने की घोषणा की है? तो आंसर होगा असम ने। तो अभी असम मंत्रिमंडल ने कहा है कि राज्य में जनजातियों और स्वदेशी समुदायों की संस्कृति, उनकी परंपराओं की रक्षा और संरक्षण के लिए एक स्वतंत्र विभाग बनाया जाएगा। तो ये जो विभाग है ये सुनिश्चित करेगा कि राज्य की स्वदेशी आबादी को उनकी आस्था, उनकी परंपराओं को संरक्षित करने के साथ साथ उन्हें आवश्यक सहायता भी मिल सके। अच्छा, मैं अगर आपसे पूछूं कि वैदिक शिक्षा संस्कृति बोर्ड ये कौन सा राज्य स्थापित करेगा? तो आंसर होगा राजस्थान। असम के पूर्व मुख्यमंत्री का नाम जानते हो आप? सर्बानंदा सोनोवाल, अभी कैबिनेट मिनिस्टर बन गए। चलो कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ कौन सा मंत्रालय मिला इनको। अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा है। अच्छा, असम से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बताऊं, असम के अभी दो नए नेशनल पार्क बने हैं। एक तो रायमोना नेशनल पार्क जो कि गोल्डन लंगूर के लिए फेमस है, और एक देहिंग पटकाई नेशनल पार्क। तो इस तरह से टोटल सेवन नेशनल पार्क है असम के पास। अभी आपको याद होगा दुनिया का पहला अनुवांशिक रबर से संशोधित यानी कि जेनेटिकली मॉडिफाइड रबड़ का पौधा कहाँ पे लगाया गया था? असम में ही। अंबुबाची का मेला कहाँ लगता है? कामाख्या देवी के मंदिर में, जो कि आपको मिलेगा असम में ही। और असम का शास्त्रीय नृत्य है सत्रिया, ये भी याद रखना। अच्छा बताइए, राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र ये कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो आंसर होगा बिहार की कैपिटल पटना में। तो नेशनल डॉल्फिन रिसर्च सेंटर ये पटना बिहार में स्थापित किया जाएगा। और याद रखना ये एशिया का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर होगा। और इसका उद्देश्य क्या है? भारत का जलीय जीव जो है यानी कि गंगा नदी डॉल्फिन, उसका संरक्षण करना। अच्छा, इसी तरह आपको याद होगा प्रोजेक्ट डॉल्फिन, जिसे प्रोजेक्ट टाइगर की तर्ज पर शुरू किया गया था पंद्रह अगस्त दो हज़ार बीस को। तो ये गंगा की डॉल्फिन को बचाने के लिए शुरू किया गया एक विशेष संरक्षण कार्यक्रम था। चलिए बताइए गंगा नदी डॉल्फिन का साइंटिफिक नेम क्या है? तो क्या है? प्लाटानिस्टा गंगेटिका। और आपसे पूछा जाए देश का एकमात्र डॉल्फिन अभ्यारण्य, ये आपको मिलेगा बिहार के भागलपुर जिले में, जिसका नाम है Vikramshila Gangtok dolphin wildlife sanctuary. Bihar में आपको एकमात्र नेशनल पार्क भी मिलेगा जिसे कहते हैं वाल्मीकि नेशनल पार्क। अभी बिहार के शाही लीची को जी I tag भी मिला था। अच्छा, ग्राम उजाला कार्यक्रम जो कि एल ई डी वितरण कार्यक्रम था, ये शुरुआत हुई थी इसकी आरा बिहार से। और आरा बिहार आपका निर्वाचन क्षेत्र है, कॉन्स्टिट्यूएंसी है किसकी, बता दो फटाफट से।
राजकुमार सिंह की। कौन सा मंत्रालय इनके पास? Power and new and renewable energy मंत्रालय इनके पास है। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में किसे देश का नया नागरिक उड्डयन मंत्री नियुक्त कर दिया गया है? तो आंसर होगा इसका ज्योतिरादित्य सिंधिया। और देखो इस क्वेश्चन में मैं ज़्यादा आपका टाइम नहीं लूंगा, सीधी सी बात करता हूँ। अभी पंद्रह जो कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं ये बिल्कुल नए बन गए हैं और कुछ एक पुराने थे उनके मंत्रालय इधर उधर कर दिए गए हैं। और इसको याद कराने के लिए एक ट्रिकी वीडियो हम बना चुके हैं, इनके ऊपर आपकी प्रैक्टिस कर सको आप, इसके लिए क्विज भी बना करके आपकी crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड कर दिया है। फिर बताइए, अभी हाल ही में भारतीय खो खो महासंघ का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो आंसर होगा सुधांशु मित्तल को। तो इनका नाम याद रखना, अभी दोबारा से इनको अध्यक्ष चुना गया है। खो खो गेम की बात करेंगे तो देखो इसमें टोटल बारह खिलाड़ी होते हैं, लेकिन मैदान में तो केवल नौ खिलाड़ी ही उतरते हैं, ये भी ध्यान रखना। बाकी प्रदीप चंद्रन नायर ये असम राइफल्स के इक्कीसवें डायरेक्टर जनरल बने और असम राइफल्स का हेडक्वार्टर मिलेगा आपको शिलोंग में। और असम राइफल्स का ही दूसरा नाम क्या है और इसको क्या कहा जाता है? उत्तर पूर्वी भारत का प्रहरी इसको बोला जाता है। और नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के अध्यक्ष अभी बने थे अरुण कुमार मिश्रा। उसके अलावा सी आई आई यानी कि कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, इसके अध्यक्ष कौन बने? टी वी नरेंद्रन बने हैं, उदय कोटक के स्थान पे आई है। अगर मैं आपसे पूछूं अभी वर्ल्ड बैंक का शिक्षा सलाहकार किसे बनाया गया है? रंजीत सिंह डिसाले को बनाया गया है। और केंद्रीय सतर्कता आयुक्त कौन बने? सुरेश एन पटेल बने हैं। केंद्रीय सतर्कता आयुक्त मतलब सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर। फिर बताइए हाल ही में फेडरल बैंक के एम डी सी ई ओ के रूप में फिर से किसे नियुक्त कर दिया गया? तो आंसर होगा श्याम श्रीनिवासन को। तो अभी फिर से अगले तीन सालों के लिए श्याम श्रीनिवासन को फेडरल बैंक के एम डी सी ई ओ के रूप में नियुक्त कर दिया गया है और इनका ये जो नया कार्यकाल है सितंबर दो हज़ार इक्कीस से शुरू होगा, जो कि दो हज़ार चौबीस तक चलेगा। देखो फेडरल बैंक का बात करेंगे तो इसका हेडक्वार्टर अलुवा केरल में आपको मिलेगा और इसकी टैगलाइन होती है your perfect banking partner. बाकी देखो मंगू भाई छगन भाई पटेल, जानते हो ना भी आठ राज्यों के नए गवर्नर बने थे और यहाँ से डेफिनेटली आपके प्रश्न पूछा जाएगा एग्जाम में, तो ये नाम आपको याद होने चाहिए। और अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहा है तो आपको बता दूं कैबिनेट के साथ साथ इन आठ नामों को याद रखने का भी एक ट्रिकी वीडियो बना दिया और इन दोनों पे क्विज भी बना करके आपकी प्रैक्टिस के लिए आपकी crack exam एप्लीकेशन पे अपलोड कर दी गई है। ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए, आपको ये चीजें याद होनी चाहिए और सबके लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आपकी crack exam एप्लीकेशन का भी और उन ट्रिकी वीडियो का भी। तो नहीं देखा तो जाकर के देख लेना इस वीडियो के बाद में, क्योंकि हमारे जो रेगुलर स्टूडेंट है उनको तो ये चीजें पता है, ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ अगर आप में से कोई इस वीडियो को वेरी फर्स्ट टाइम देख रहा है तो, और किसी क्वेश्चन के थ्रू ही मुझे ये चीजें याद आती है तो मुझे लगता है आप लोगों को बता देना चाहिए, इसलिए मैं बीच बीच में बता देता हूँ। तो देखो मंगूभाई छगन भाई पटेल ये भी मध्य प्रदेश के गवर्नर बने। राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर याद आया, हिमाचल प्रदेश के बने हैं। अभी तक हिमाचल प्रदेश के कौन थे? बंडारू दत्तात्रेय थे, और वो कहाँ पे चले गए? वो चले गए हरियाणा में। और हरियाणा के कौन थे? सत्यदेव नारायण आर्य, वो चले गए त्रिपुरा में। और त्रिपुरा के कौन थे? रमेश बेस, वो चले गए झारखंड में। तो ये चार तो ऐसे ही खत्म हो गए। बाकी हरिबाबू कंभमपति ये मिजोरम के बन गए। मिजोरम के कौन थे? पी एस श्रीधरन पिल्लई थे। ये कहाँ पे चले गए? गोवा में चले गए। और कर्नाटक के बन गए कौन? थावरचंद गहलोत। अच्छा, हरियाणा के कौन थे मतलब अभी तक मैंने बताया आपको सत्यदेव नारायण आर्य थे, वो कहाँ पे चले गए? त्रिपुरा में चले गए। एक प्रश्न का जवाब दो, सत्यपाल मलिक, ध्यान से सुनना, हरियाणा के तो थे सत्यदेव नारायण आर्य, मैं आपसे पूछ रहा हूं सत्यपाल मलिक ये किस राज्य ये किस राज्य के गवर्नर है? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। अच्छा बताइए, स्वीडन के प्रधानमंत्री के रूप में फिर से किसे चुन लिया गया? तो आंसर होगा स्टीफन लॉफवेन को। तो स्वीडिश सोशल डेमोक्रेटिक नेता हैं ये स्टीफन लॉफवेन, जिनको संसद के द्वारा फिर से प्रधानमंत्री के रूप में चुन लिया गया है। देखो स्वीडन की बात करेंगे, कैपिटल इसकी स्टॉकहोम है, स्वीडिश क्रोना यहाँ की करेंसी है। प्रधानमंत्री फिर से बन गए स्टीफन लॉफवेन। स्वीडन से आपको कोई रैंकिंग याद आती है क्या जिसमें ये टॉप पे था? याद आती होगी। ग्लोबल एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस जिसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया था, उसमें टॉप पे था स्वीडन और भारत उसमें सत्तासी नंबर पे था। अभी इंक्लूसिव इंटरनेट इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस आया था जिसको इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने जारी किया था, उसमें भी स्वीडन टॉप पे था, भारत उनचास नंबर पे था। बाकी जोवेनल मोइस का नाम आपको याद होगा, ये हैती के प्रेसिडेंट थे, लेकिन इनके घर पे कुछ लोगों ने गोली मार करके इनकी हत्या कर दी। वैसे हैती की कैपिटल आप याद रखो, काफी पूछी जाती है एग्जाम में, पोर्ट ओ प्रिंस है। बाकी निकोल पाशिन्यान ये आर्मेनिया के प्रधानमंत्री बने और वोजोसा उस्मानी दूसरी महिला प्रेसिडेंट बनी है कोसोवो देश की, याद रखना। फिर बताइए हाल ही में भारत में अमेरिकी राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो आंसर होगा एरिक गारसेटी को। तो अमेरिकी राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन, उन्होंने अभी लॉस एंजलिस के मेयर जो हैं एरिक गारसेटी, उनको भारत में अपना एम्बेसडर नियुक्त किया है। अच्छा मैं उल्टा पूछ लूँ तो कि अमेरिका में भारतीय राजदूत कौन है? तो तरनजीत सिंह संधू है। बाकी क्रिस्टीन वर्मत ये अमेरिकी सेना की प्रथम महिला सचिव हैं। जैनेट येलेन पहली महिला वित्त मंत्री हैं, अमेरिका में बनी है नहीं ये। और एंटोनी ब्लिंकन ये विदेश मंत्री हैं अमेरिका के, सेक्रेटरी ऑफ स्टेट इनको बोला जाता है। और अभी ऐसा प्लान है कि ये भारत की यात्रा पर भी आएंगे। एक लॉयड ऑस्टिन का नाम भी याद रखो, अभी अमेरिका के पहले अश्वेत रक्षा मंत्री बने हैं ये। बाकी मैरिक गॉर्लैंड की बात करेंगे तो अमेरिका के अटॉर्नी जनरल ये बने हैं। अच्छा आप तो ये बता दो कि भारत के अटॉर्नी जनरल का नाम क्या है, क्योंकि इनका कार्यकाल अभी एक साल के लिए बढ़ा दिया गया था तो इनका नाम न्यूज में था, नाम बताओ क्या है। फिर बताइए हाल ही में इथोपिया के फिर से प्रधानमंत्री किसे चुना गया? तो आंसर होगा अबी अहमद को।
और इस तरह से प्रधानमंत्री के रूप में ये इनका दूसरा कार्यकाल होगा अबी अहमद का। आपने इनका नाम जरूर सुना होगा क्योंकि दो हज़ार उन्नीस का नोबेल शांति पुरस्कार इनको मिला था। तो अब आपके लिए प्रश्न बन जाता है दो हज़ार बीस का नोबेल शांति पुरस्कार किसे मिला है? बाकी स्टीफन लॉफवेन स्वीडन के प्रधानमंत्री हैं और इब्राहिम रईस ये ईरान के प्रेसिडेंट बने, इजराइल हरजोग इजराइल के प्रेसिडेंट बने, इसाक हरजोग इजराइल के प्रेसिडेंट बने और इजराइल के प्रधानमंत्री नेफ्ताली बेनेट बने थे। बाकी इथोपिया के कैपिटल एडिस अबाबा है, करेंसी है इथोपियन बिर। फिर बताइए अभी नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसने शपथ ली है? तो आंसर होगा शेर बहादुर देउबा ने। बाकी अबी अहमद इथोपिया के प्रधानमंत्री बने, स्टीफन लॉफवेन स्वीडन के प्रधानमंत्री बने और अहमद बेनाबर्दाहमान ये अल्जीरिया के प्रधानमंत्री बने। अच्छा, नेपाल के प्रेसिडेंट का नाम क्या है? विद्या देवी भंडारी है। नेपाल की कैपिटल काठमांडू है और काठमांडू में आपको किसका हेडक्वार्टर मिलेगा? कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताइए। वैसे नेपाल भारत के किन किन राज्यों से सीमा बनाता है? बिहार से, उत्तराखंड से, सिक्किम से, यू पी से और पश्चिम बंगाल से। और यहाँ की संसद को कहते हैं राष्ट्रीय पंचायत। चलिए बताइए राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस हम लोग कब मनाते हैं? ये भी आप ही लोगों को बताना है। हिंट मैं आपको दे देता हूं, मलेरिया दिवस से जस्ट एक दिन पहले मनाते हैं। तो अब तो आपके लिए बताना आसान हो जाएगा। और भी ज्यादा हिंट चाहिए तो ऐसे देख लो, जब आपका T B day, tuberculosis day मनाया जाता है ना, तो उसकी जो तारीख है वो इसकी तारीख सेम है। अब तो बिल्कुल सिंपल हो गया, बता दो। तो बताइए राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस, इंग्लिश में बोलेंगे तो नेशनल फिश फार्मर्स डे, ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा दस जुलाई को। तो हर साल मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय के मत्स्य विभाग के द्वारा हर साल दस जुलाई को ये राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस बार ये इक्कीसवां नेशनल फिश फार्मर्स डे के रूप में मनाया गया। अच्छा, एक और प्रश्न निकल के आता है कि मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी विकास मंत्री ये कौन है? अभी जो मिनिस्टर्स चेंज हुए थे, पंद्रह कैबिनेट मिनिस्टर्स चेंज हुए थे, उनमें से एक ये भी है। तो बताओ इनका नाम क्या है? अच्छा बताइए हाल ही में विश्व जनसंख्या दिवस ये कब मनाया गया? तो आंसर होगा ग्यारह जुलाई को। हर साल ग्यारह जुलाई को वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में मनाया जाता है। और इसकी थीम क्या रही? कोविड नाइनटीन महामारी का प्रजनन क्षमता पर प्रभाव, the impact of the COVID nineteen pandemic on fertility. अच्छा, वैसे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन कहाँ पर है, किस देश में है? चाइना में है, फिर भारत में है। लेकिन अभी याद होगा चाइना ने थ्री चाइल्ड पॉलिसी को भी लागू कर दिया था, है ना। और भारत में पूछेंगे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन आप जानते ही उत्तर प्रदेश में है, और सबसे कम कहाँ पर है? तो सिक्किम में है। तो जुलाई का सबसे इंपॉर्टेंट डे है ये वर्ल्ड पॉपुलेशन डे, इसको याद रखना है। इसको याद रखने की मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी daily current affairs में, तो ये आप भूलना मत कभी भी।
अच्छा बताइए, विश्व मलाला दिवस कब मनाया गया? तो आंसर होगा बारह जुलाई को। इनका जन्म हुआ था बारह जुलाई नाइनटीन नाइंटी सेवन में, पाकिस्तान में हुआ था। आपको याद होगा दो हज़ार चौदह में जब ये सत्रह साल की थी इनको नोबेल शांति पुरस्कार मिला था और नोबेल शांति पुरस्कार पाने वाली ये अब तक की सबसे कम उम्र की प्राप्तकर्ता है। एक्चुअली में नौ अक्टूबर दो हज़ार बारह को तालिबान के बंदूकधारियों ने मलाला यूसुफजई के सिर में गोली मार दी थी। वैसे आपको याद होगा दो हज़ार अठारह में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने क्लिट्समैन अवार्ड इनको दिया था। दो हज़ार उन्नीस में यूनाइटेड नेशन ने मलाला को दशक की सबसे प्रसिद्ध किशोरी घोषित किया था। इनकी ऑटोबायोग्राफी का नाम है I am Malala और we are displaced, ये बुक भी इन्होंने लिखी है। और वैसे पाकिस्तान सरकार ने दो हज़ार बारह में इनको राष्ट्रीय युवा शांति पुरस्कार दिया था और इनके ऊपर एक डॉक्यूमेंट्री भी बनी थी, ही नेम्ड मी मलाला, जिसे दो हज़ार पंद्रह में ऑस्कर के लिए शॉर्ट लिस्ट किया गया था। फिर बताइए हाल ही में किसने दो हज़ार इक्कीस स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता को जीत लिया? तो आंसर होगा जेला एवांट गॉर्डे। तो लुइजियाना के न्यू ऑरलियंस की रहने वाली एक अफ्रीकी अमेरिकी हैं ये जेला एवांट गॉर्डे और इन्होंने दो हज़ार इक्कीस स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी प्रतियोगिता को जीत लिया है। इनकी उम्र मात्र चौदह साल है और ये एक बास्केटबॉल प्लेयर भी है और अभी तिरानवे वर्षों के इतिहास में ये प्रतियोगिता जीतने वाली ये पहली अफ्रीकी अमेरिकी बन गई है। सेकंड नंबर पे कौन रही? सेकंड नंबर पे है सैन फ्रांसिस्को की बारह साल की भारतीय मूल की बच्ची जिनका नाम है चेत्रा थुम्माला। और तीसरे स्थान पे है न्यूयॉर्क की तेरह साल की भारतीय मूल की बच्ची जिनका नाम है भावना मदीनी। बाकी देखो वेलेरिया लुसेली का नाम आपने सुना होगा, ये मैक्सिकन लेखिका है। अभी इन्होंने अपने उपन्यास लास्ट चिल्ड्रन आर्काइव के लिए अंतर्राष्ट्रीय डबलिन साहित्य पुरस्कार जीता था। जैन गुडॉल के बारे में बात करेंगे तो टेम्पल्टन पुरस्कार जीता। और शाजी एन एम जिन्हें केरल में ट्यूबर मैन कहा जाता है, अभी इंडिया बायोडाइवर्सिटी अवार्ड दो हज़ार इक्कीस इन्होंने जीता था। अच्छा, बायोडाइवर्सिटी डे, जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? याद रखना बाईस मई को। अच्छा बताइए अभी हाल ही में किसे Commonwealth Points of Light Award से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा तो आंसर होगा सैयद उस्मान अजहर मखसूसी को। तो हैदराबाद के हंगर कार्यकर्ता है ये सैयद उस्मान अजहर मखसूसी, जिनको अपने भोजन अभियान जिसका नाम है हंगर हैज नो रिलीजन के हिस्से के रूप में हर दिन ये हजारों लोगों को खाना खिला रहे हैं। और अभी इन्हीं को यू के के एक शीर्ष पुरस्कार से सम्मानित किया गया जिसे कहते हैं Commonwealth Points of Light Award. तो ये जो पुरस्कार है ये उन उत्कृष्ट व्यक्तियों के लिए है जो अपने समुदाय में बदलाव कर रहे हैं। बाकी Suresh Mukund World Choreographer Award दो हज़ार बीस इन्होंने जीता, जिसको ऑस्कर ऑफ डांस भी कहते हैं।
और ग्रीन ऑस्कर किस अवार्ड को कहते हैं? व्हिटली अवार्ड को कहते हैं। और दो हज़ार इक्कीस का व्हिटली अवार्ड किसने जीता? नुकलू फॉर्म ने। अमूर फॉल्कन के संरक्षण के लिए इन्होंने ये पुरस्कार जीता। ये पुरस्कार जीतने वाले ये पहले भारतीय बन गए, नागालैंड के रहने वाले हैं ये। ये इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना। और शकुंतला थिलस्टेड विश्व खाद्य पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस इन्होंने जीता। अच्छा बताइए, हाल ही में किस भारतीय ने सिंगापुर में सिलंबम प्रतियोगिता में शीर्ष पुरस्कार जीता? तो आंसर होगा गणेशन संधिराकासन। तो अभी सिंगापुर में प्रवासी श्रमिकों के लिए सरकार के द्वारा शुरू की गई सिलंबम प्रतियोगिता में गणेशन संधिराकासन नाम के एक भारतीय ने शीर्ष पुरस्कार जीता है। अच्छा, ये सिलंबम क्या है? तो ये एक प्राचीन हथियार आधारित यानी कि वेपन बेस्ड मार्शल आर्ट है, जिसकी उत्पत्ति तमिलनाडु क्षेत्र में हुई थी। तो यहाँ पे आप देखोगे तो सिलंबम में सिलम का मतलब हो गया पहाड़ और बम का मतलब हो गया बांस, मतलब बांस का इसमें हथियार के रूप में उपयोग होता है। अच्छा, जब बात मार्शल आर्ट की चल रही है तो कुछ राज्यों के आपको मार्शल आर्ट के बारे में पता होना चाहिए, जैसे कि गतका, ये कहाँ का है? पंजाब का। कलारी पय्यट्टू, ये केरल का है। थांग ता मणिपुर का है। मल्लखंब मध्य प्रदेश का है। ये चारों क्यों बता रहा हूं मैं आपको? क्योंकि खेलो इंडिया यूथ गेम्स जो होने हैं चौथा संस्करण, उसमें इन चारों गेम को शामिल किया गया है। और वैसे होने कब है ये और कहाँ पे होने हैं खेलो इंडिया यूथ गेम्स? ये इसका चौथा संस्करण है, हरियाणा के पंचकुला में होना है। वैसे अभी नवंबर दो हज़ार इक्कीस में होना था, लेकिन अभी इसको आगे किसका दिया गया, अभी फरवरी दो हज़ार बाईस में होंगे। और आप याद रखना, अभी कलारी पय्यट्टू अकादमी की स्थापना कहाँ पे की गई थी ऐसा पूछा जाएगा तो केरल में की गई थी। चलो अब तो और भी बताओ, पाइका ये मार्शल आर्ट है किस राज्य का? उड़ीसा का। उत्तराखंड का है छोलिया। एक मुष्टि युद्ध भी याद रखो, ये उत्तर प्रदेश का है। मर्दानी खेल आपका है महाराष्ट्र का। और परिखंडा ये बिहार का है। बाकी डॉक्टर ताहिरा कुतुबुद्दीन अरब वर्ल्ड का नोबेल पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी थी। सुष्मिता लेंका पेंगोलिन के संरक्षण के लिए एशिया पर्यावरण प्रवर्तन यानी कि एशिया एनवायरमेंट एनफोर्समेंट अवार्ड जीता था इन्होंने। फिर बताइए अभी हाल में किसे बी एस के साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा ओमचेरी एन एन पिल्लई। तो पत्रकार हैं ये ओमचेरी एन एन पिल्लई और इनको दो हज़ार इक्कीस के बहरीन केरलिया समाजम के साहित्य पुरस्कार के लिए चुना गया है। तो मलयालम भाषा और साहित्य में समग्र रूप से उनका बहुत बड़ा योगदान उल्लेखनीय है, जिसके कारण उन्हें ये पुरस्कार मिला है। बाकी सुमन चक्रवर्ती तीसवां जी डी बिरला पुरस्कार मिला था। डॉक्टर शरण कुमार लिम्बाले तीसवां सरस्वती सम्मान मिला इनके उपन्यास मराठी उपन्यास सनातन के लिए। प्रोफेसर शरद पगारे तीसवां व्यास सम्मान मिला इनके उपन्यास पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी के लिए। एक मोहन कृष्ण बोहरा का नाम भी याद है आपको, तीसवां बिहारी पुरस्कार मिला था इनके उपन्यास तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए।
अच्छा बताइए, अभी किसे प्रतिष्ठित हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो आंसर होगा कौशिक बसु को। तो भारतीय अर्थशास्त्री हैं ये कौशिक बसु और इनको अर्थशास्त्र के लिए हम्बोल्ट रिसर्च अवार्ड से सम्मानित किया गया है। आपको बता दूं ये वर्ल्ड बैंक के पूर्व मुख्य अर्थशास्त्री भी रह चुके हैं और दो हज़ार नौ से लेकर दो हज़ार बारह तक भारत सरकार के मुख्य आर्थिक सलाहकार भी ये रह चुके हैं। इन्हें पद्म भूषण सम्मान भी मिल चुका है। तो ये जो अवार्ड है ये हर साल दुनिया भर के सौ वैज्ञानिकों और अर्थशास्त्रियों को उनके काम के लिए सम्मानित करता है। इसमें साठ हजार यूरो पुरस्कार राशि दी जाती है। अच्छा, आपको याद होगा कौशिक बसु से कि अभी इन्होंने एक बुक भी लिखी थी, क्या नाम था? Policy makers journal from New Delhi to Washington D C. बाकी रुमाना सिन्हा सहगल नेल्सन मंडेला मानवतावादी पुरस्कार दो हज़ार बीस जीता, शकुंतला थिलस्टेड विश्व खाद्य पुरस्कार दो हज़ार इक्कीस जीता और नुकलू फॉर्म व्हीटली अवार्ड दो हज़ार इक्कीस इन्होंने जीता, जिसे ग्रीन ऑस्कर भी कहा जाता है। और ये अवार्ड जीतने वाले ये पहले भारतीय बने। अमूर फॉल्कन के संरक्षण के लिए इन्होंने ये सम्मान जीता है। नागालैंड के रहने वाले हैं ये। ये बड़ा इंपॉर्टेंट नाम है, याद रखना इसको। अच्छा बताइए, the pregnancy Bible नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा करीना कपूर ने। और इस बुक में उन्होंने अपनी प्रेगनेंसी के अनुभवों को, जो भी उनके एक्सपीरियंस रहे उसके बारे में बताया है। प्रियंका चोपड़ा, इन्होंने अनफिनिश्ड नाम से बुक लिखी है। जे के रॉलिंग की बात करेंगे, the Christmas pig नाम की बुक को लिखा और अमिताभ घोष लिविंग माउंटेन नाम की बुक को लिखा था। कुछ दो चार नाम मैं आपको हमेशा बताता हूं, जैसे कि शरद कुमार लिम्बाले तीसवां सरस्वती सम्मान जीता था इन्होंने अपने मराठी उपन्यास सनातन के लिए। एक शरद पगारे याद रखो, तीसवां व्यास सम्मान जीता इन्होंने अपने उपन्यास पाटलिपुत्र की सम्राज्ञी के लिए। और मोहन कृष्ण बोहरा तीसवां बिहारी पुरस्कार जीता इन्होंने अपने उपन्यास तस्लीमा संघर्ष और साहित्य के लिए। और एक और कौन सा नाम, डेविड डायोप का नाम, इंटरनेशनल बुकर प्राइज दो हज़ार इक्कीस इन्होंने जीता है। ये फ्रांस के रहने वाले हैं और इनके नॉवल का नाम है at night all blood is black. ये याद रखना, इंपॉर्टेंट है ये नाम। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में टेरेस गार्डन मिड डे टोटा नाम की बुक को अभी लॉन्च किया गया है, इसके लेखक कौन है? थुम्मेती राघोतमा रेड्डी। अभी वाइस प्रेसिडेंट जो एम वेंकैया नायडू जी हैं, उन्होंने थुम्मेती राघोतमा रेड्डी की पुस्तक टेरेस गार्डन मिड डे टोटा के अंग्रेजी अनुवाद की पहली प्रति प्राप्त की है। और वैसे तो ये मूल रूप से तेलुगु में ये बुक लिखी गई है और अभी इसका अंग्रेजी अनुवाद किया गया है। और अंग्रेजी अनुवाद किसने किया? कोडूरू सीताराम प्रसाद ने। बाकी डॉक्टर शैलेंद्र जोशी सुपारी पालन नाम की बुक को लिखा, इसको भी वाइस प्रेसिडेंट ने ही लॉन्च किया था। Salman Rushdie languages of truth नाम की बुक को लिखा और रवि शास्त्री, इनकी पहली बुक आई है अभी star gazing the player in my life नाम से।
बताइए हाल ही में the struggle within a memoir of the emergency नाम की बुक को किसने लिखा है? तो आंसर होगा अशोक चक्रवर्ती ने। और ये एक अर्थशास्त्री हैं और वर्तमान में हरारे में स्थित, यानी कि जिम्बाब्वे की कैपिटल है हरारे, तो वहां पे जिम्बाब्वे सरकार के वरिष्ठ आर्थिक सलाहकार हैं अशोक चक्रवर्ती, जिन्होंने ही इस बुक को लिखा है। बाकी Dhawal Kulkarni, Nathuram Godse the story of Gandhi's assassination नाम की बुक को लिखा। बाकी doctor Krishna Saxena my joys and sorrows as a mother of special child नाम की बुक को लिखा। और बलजीत कौर तुलसी ने कौन सी बुक लिखी थी? श्री गुरु गोबिंद जी की रामायण। बताइए अभी हाल में श्री गुरु गोबिंद जी की रामायण नाम से पुस्तक किसने लिखी है? बलजीत कौर तुलसी ने। तो अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वर्गीय बलजीत कौर तुलसी के द्वारा लिखित पुस्तक जिसका नाम है श्री गुरु गोबिंद जी की रामायण, इसकी पहली प्रति प्राप्त की है। और गुरु गोबिंद जी आप जानते हो ये मानव रूप में सिख गुरुओं के दसवें और अंतिम गुरु थे। तो अगर पूछा जाए पहले गुरु का नाम क्या है, गुरु नानक देव जी है। बाकी Dhawal Kulkarni, Nathuram Godse the story of Gandhi assassination नाम की बुक को लिखा। Ruskin Bond it is a wonderful life नाम की बुक को लिखा। और डॉक्टर कृष्णा सक्सेना कौन सी बुक लिखी इन्होंने? My joys and sorrows as a mother of a special child. अच्छा बताइए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस क्यू थ्री रैंकिंग में टॉप पे कौन सा देश रहा? तो आंसर होगा जापान। देखो क्यू थ्री रैंकिंग मतलब ये तीसरी बार इस साल इसकी रैंकिंग आई है। पहली बार जनवरी में आई थी, उसमें हमने देखा था जापान टॉप पे था, भारत पचासी नंबर पे था। फिर क्यू टू रैंकिंग आई, उसमें भी जापानी टॉप पे बना हुआ था, लेकिन भारत चौरासी रैंक पे चला गया था। और अब ये क्यू थ्री रैंक आई है, इसमें टॉप पे तो जापानी है लेकिन भारत की रैंक चेंज हो गई, भारत नब्बे नंबर पे चला गया। तो आपको ये लेटेस्ट वाली याद रखनी है। और अभी आपको याद होगा ऑर्टन कैपिटल पासपोर्ट इंडेक्स भी आया था, उसके अनुसार टॉप पे जर्मनी है और भारत इकसठ नंबर पर है। और ये इंडेक्स एक्चुअली में बताता क्या है? ये बताता है कि किस देश का पासपोर्ट कितना शक्तिशाली है, कितना पावरफुल है। शक्तिशाली पावरफुल से मतलब हो गया अगर इन देशों का पासपोर्ट आपके पास है तो आप बिना वीजा के ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा देशों में एंट्री ले पाओगे। देखो कुछ और इंडेक्सेस मैं आपको याद दिलाता हूँ, रिवाइज करवाता हूँ। जैसे आपको याद होगा ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जिसको वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने जारी किया था, तो उसमें भारत एक सौ चालीसवें स्थान पे था, टॉप पे आइसलैंड था। और आइसलैंड से ही आपको याद होगा ग्लोबल पीस इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस आया था, जिसमें टॉप पे तो आइसलैंड था, भारत एक सौ पैंतीसवें नंबर पे था, एक सौ पैंतीस। अभी वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स भी आया था जिसमें भारत तो एक सौ बयालीस नंबर पे था, लेकिन टॉप पे नॉर्वे था। वैसे वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम डे कब मनाते हैं हम लोग? तीन मई को मनाते हैं। और इस इंडेक्स को जारी कौन करता है? Reporters without border.
आपको याद होगा वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स दो हज़ार बीस आया था, उसमें भारत एक सौ उनतालीस नंबर पे था, टॉप पे फिनलैंड था। उसके अलावा आपको याद होगा ease of doing business report दो हज़ार इक्कीस आई थी, यानी कि कारोबारी सुगमता रिपोर्ट जो आई थी उसमें भारत तिरसठ नंबर पे था, उसको जारी किया था वर्ल्ड बैंक ने। और ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स की बात करेंगे तो ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि पहली बार भारत टॉप पचास में था, अड़तालीस नंबर नंबर पे था। और अभी ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स दो हज़ार बीस जो आया उसमें यू एस ए टॉप पे रहा, भारत दसवें स्थान पे था। अभी ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस आया, उसमें टॉप पे यू एस ए रहा और भारत बीसवें स्थान पे था। और सबसे इंपॉर्टेंट, सदी के सबसे परोपकारी लोगों की जो अभी पहली सूची आई थी उसमें टॉप पे रहे जमशेदजी टाटा। अच्छा, जापान से तो आपको याद भी होगा, अभी सबसे तेज सुपर कंप्यूटर यानी कि सबसे पावरफुल सुपर कंप्यूटर ये जापान का ये, जिसका नाम है फुगाकू। और फुगाकू से आप लिंक करके याद करो, एक अवार्ड भी है दो हज़ार इक्कीस का फुकुओका सम्मान, ये किस भारतीय को मिला है? प्रसिद्ध पत्रकार पी साईनाथ को मिला है, ध्यान रखना ये। फिर बताइए हाल ही में जारी news on air radio live stream global ranking में टॉप पे कौन सा देश रहा? तो आंसर होगा यू एस ए। तो news on air radio live stream global ranking ये उन देशों की रैंकिंग जारी करता है जहां पे न्यूज ऑन एयर एप्लीकेशन पर all India radio live stream सबसे लोकप्रिय है। भारत के अलावा बात कर रहे हैं हम दूसरे देशों में, तो इसमें टॉप पे है यू एस ए, सेकंड पे फिजी है और तीसरे पे है ऑस्ट्रेलिया। अच्छा, अभी ऑल इंडिया रेडियो के नए डायरेक्टर जनरल कौन बने थे? एन वेणुधर रेड्डी बने थे। ऑल इंडिया रेडियो जिसे आप आकाशवाणी भी बोलते हो, और याद रखना ऑल इंडिया रेडियो और दूरदर्शन ये दोनों चाइल्ड एजेंसी है प्रसार भारती की। और प्रसार भारती के सी ई ओ कौन है? शशि शेखर वेम्पाती है। चलो एक प्रश्न का जवाब दो। अभी लोकसभा टी वी और राज्यसभा टी वी का मर्ज कर दिया, विलय कर दिया और क्या बना दिया गया? संसद टी वी बना दिया गया। और संसद टी वी के पहले सी ई ओ कौन बने? रवि कपूर बने हैं। और अगर आपसे मैं पूछूं ये जो संसद टी वी है ये किस समिति की सिफारिश पे बनाई गई? तो सूर्य प्रकाश समिति, ये ध्यान रखना। फिर बताइए हाल ही में आयुर्वेद को लोकप्रिय बनाने वाले किस डॉक्टर का निधन हो गया? डॉक्टर पी के वॉरियर का। तो आयुर्वेद को लोकप्रिय बनाने वाले डॉक्टर थे ये पी के वॉरियर, और अभी सौ वर्ष की उम्र में इनका निधन हो गया। इन्हें नाइनटीन नाइंटी नाइन में पद्मश्री मिला था और नाइनटीन नाइंटी नाइन में आपको याद होगा अमर्त्य सेन को भारत रत्न मिला था और इन्हें दो हज़ार दस में पद्म भूषण मिला था। ये कहाँ से थे? केरल से थे। और उन्हें आयुर्वेद दवाओं की पैकेजिंग के आधुनिकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने के लिए जाना जाता था, जो पहले कषायम और चूर्णम के रूप में उपलब्ध थी।
अच्छा बताइए, अभी हाल ही में हैती के राष्ट्रपति का निधन हो गया, क्या नाम था उनका? जोवेनल मोइस। तो कैरेबियाई देश है ये हैती और इसके अभी राष्ट्रपति थे ये जोवेनल मोइस, जिनके घर में अभी कुछ बदमाश घुस गए थे और गोली मार दी उनको, उनकी हत्या हो गई है, मतलब उनकी मृत्यु हो गई है। अच्छा, आप तो कमेंट बॉक्स में ये टाइप करके बताओ, daily current affairs आप लोग पढ़ते होंगे, अभी हैती के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? बाकी हैती की कैपिटल पोर्ट ऑ प्रिंस होती है, करेंसी है हैतियन गोर्दे। माइकल सोमारे ये पापुआ न्यू गिनी के पहले प्रधानमंत्री थे, निधन हो गया इनका भी। इसाक हरजोग ये इजराइल के प्रेसिडेंट बने, याद रखना। इजराइल के प्रधानमंत्री कौन है फिर? नेफ्ताली बेनेट है। और इब्राहिम रईस ये ईरान के नए प्रेसिडेंट बने। चलिए फिर बताइए, हाल ही में किस आई I T ने आलू की बीमारी का पता लगाने के लिए एक एप्लीकेशन बनाया? तो आंसर होगा आई I T मंडी। तो अभी आई I T मंडी के वैज्ञानिकों ने आलू की फसलों में पत्तियों की तस्वीर का उपयोग करके रोग का पता लगाने के लिए एक स्मार्टफोन एप्लीकेशन बनाया है। तो अब किसान आलू के पत्तों की फोटो को खींचकर इस एप्लीकेशन के मदद से ये पता लगा पाएंगे कि उनके आलू की फसल में रोग लगा है या नहीं लगा। अच्छा, ये आलू अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? Central potato research institute Himachal Pradesh के शिमला में। कुछ प्रमुख अनुसंधान संस्थानों के बारे में हम बात करें, जैसे कि भारतीय कैंसर अनुसंधान संस्थान, ये आपको मिलेगा मुंबई में, और भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा उत्तर प्रदेश के बरेली जिले में, और केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान आपको मिलेगा देहरादून में। सेंट्रल लेदर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये आपको मिलेगा तमिलनाडु के चेन्नई में। गन्ना प्रजनन संस्थान आपको मिलेगा तमिलनाडु के कोयम्बटूर में, और सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट आपको मिलेगा उड़ीसा के कटक में। अच्छा, राष्ट्रीय शर्करा संस्थान यानी कि नेशनल शुगर रिसर्च इंस्टीट्यूट ये उत्तर प्रदेश के कानपुर में है, और नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट आपको मिलेगा हरियाणा के करनाल में। तो ये भी ध्यान रख सकते हैं आप। बढ़ते हैं आगे। फिर बताइए, अभी हाल ही में एक्वा किसानों के लिए किस नाम से मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया गया? तो आंसर होगा मत्स्य सेतु एप्लीकेशन। तो अभी मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने मछली पालक किसानों के लिए एक ऑनलाइन पाठ्यक्रम मोबाइल एप्लीकेशन जिसका नाम है मत्स्य सेतु एप्लीकेशन, इसको लॉन्च किया है। और इस मोबाइल एप्लीकेशन को किसने बनाया है? I C A R Central Institute of Fresh Water Aquaculture Bhubaneswar ने। तो इस एप्लीकेशन का उद्देश्य क्या है? देश के मछली पालक किसानों तक नई नई फ्रेश वाटर एक्वाकल्चर टेक्नोलॉजीज को पहुंचाना। अच्छा, इसी तरह से आपको याद होगा अभी एक्वा किसानों और खरीदारों को जोड़ने के लिए ई संता पोर्टल को लॉन्च किया गया था। और अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत का पहला एक्वा मेगा फूड पार्क ये कहां पे स्थापित किया गया? आंध्र प्रदेश में, जिसका नाम है गोदावरी मेगा फूड पार्क। अच्छा, एक मंत्रालय का यहाँ पे अभी जिक्र हुआ, मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्रालय। आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है अभी इसके नए मंत्री कौन बन गए हैं।
बाकी देखो ऐप्स और पोर्टल की बात हो रही है, कुछ मैं आपको बताऊं। अभी हरियाणा ने जन सहायक आपका सहायक एप्लीकेशन को लॉन्च किया था। कर्नाटक ने आकांक्षा पोर्टल लॉन्च किया अभी। झारखंड ने अमृत वाहिनी और चैटबॉट एप्लीकेशन को लॉन्च किया था कोविड नाइन्टीन से संबंधित जानकारी के लिए। बिहार ने हिट कोविड एप्लीकेशन को लॉन्च किया अभी। हिट मतलब होता है होम आइसोलेशन ट्रैकिंग। और मणिपुर ने मोमा मार्केट मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया था ताज़ी सब्जियों की होम डिलीवरी के लिए। सी बी एस ई ने दोस्त फॉर लाइफ एप्लीकेशन को लॉन्च किया अभी। नीति आयोग ने कोव एड पोर्टल को लॉन्च किया था। और इंटरपोल ने अभी I D art और आई फेमिलिया पोर्टल को लॉन्च किया था। तो ये भी अभी न्यूज़ में थे, ये भी ध्यान रखना। फिर बताइए हाल ही में चर्चा में रहा ब्रायम भारतीयंसिस, ये क्या है? ये पौधे की एक नई प्रजाति है। तो पौधे की एक नई प्रजाति है जिसे अंटार्कटिका में खोजा गया है। और किसने खोजा है? तो पंजाब विश्वविद्यालय ने। और इस पौधे का नाम भारती रखा है। ज्ञान की हिंदू देवी मां सरस्वती के नाम पे इसका नाम रखा गया है। और आपको शायद याद भी होगा, अंटार्कटिका में भारत के एक अनुसंधान केंद्र रिसर्च सेंटर का नाम भी भारती है। तो आप कह सकते हो कि ग्लोबल वार्मिंग का ये एक पहला खतरनाक असर देखने को मिला कि इसके गर्म होने से यहाँ पे पौधे उग रहे हैं, वरना वहां तो पूरी बर्फ है। अच्छा, आप तो ये बताओ अंटार्कटिका में भारत के कितने अनुसंधान केंद्र हैं? तो याद रखना टोटल तीन है, दक्षिण गंगोत्री, मैत्री और भारती। ये दक्षिण गंगोत्री सबसे पहला था, लेकिन अभी एक वर्किंग में नहीं है, बर्फ में दब चुका है ये। तो अभी दो वर्किंग में है, मैत्री और भारती। और अगर आपसे पूछा जाए ना अंटार्कटिका की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? माउंट विंसन मासिफ है, याद रखना। उसके अलावा अंटार्कटिका का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी क्या नाम है? माउंट एरेबस है। अच्छा चलिए बताइए, विज्ञान के लिए महाद्वीप नाम से कौन सा महाद्वीप प्रसिद्ध है? अंटार्कटिका। विज्ञान के लिए मतलब जो भी रिसर्च वगैरह करने के लिए साइंटिस्ट लोग जाते हैं वहां पे जाते हैं। और अंटार्कटिका महाद्वीप पर पहुंचने वाले पहले भारतीय का नाम बताओ। रामचरण जी नाइनटीन सिक्सटी में गए थे। जबकि दक्षिण ध्रुव पर पहुंचने वाले पहले भारतीय कौन थे? डॉक्टर गिरिराज सिरोही। और दुनिया के पहले व्यक्ति कौन थे? एमंडसन थे, नॉर्वे से थे, उन्नीस सौ ग्यारह में चल गए थे वो। और आपको बता दूं इसे ही श्वेत महाद्वीप भी कहते हैं। और इसके चारों ओर कौन सा महासागर स्थित है? दक्षिण महासागर। अच्छा, यहां से Current Affairs को आप लिंक कर पाओ तो एक क्वेश्चन याद आता होगा आपको। अभी एक बहुत बड़ा आइसबर्ग टूट के अलग हो गया था, क्या नाम था उसका? ए सेवेंटी सिक्स नाम था, याद रखना ये भी। अच्छा बताइए अभी किसने रक्षा प्रौद्योगिकी में एक नियमित एमटेक प्रोग्राम को शुरू किया? तो आंसर होगा डी आर डी ओ और ए आई C T E. D R D O मतलब defence research and development organisation, A I C T E मतलब all India council for technical education.
और इन्होंने डिफेंस टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में थ्योरेटिकल और एक्सपेरिमेंटल नॉलेज स्किल यानी कि कौशल और योग्यता को बढ़ावा देने के लिए एमटेक कार्यक्रम शुरू किया है। इस डिफेंस प्रोग्राम में छह स्ट्रीम होंगी, यानी कि छह ब्रांचेज होंगी। आ, बाकी देखो ए आई सी टी ई की बात करेंगे, इसके चेयरपर्सन कौन है? अनिल सहस्त्रबुद्धे। डी आर डी ओ की बात करें, इसके हेड कौन है? सतीश रेड्डी हैं। और इसका आदर्श वाक्य क्या है? बलस्य मूलम विज्ञानम। अभी आपको याद होगा डी आर डी ओ ने पिनाका का सफल परीक्षण किया था। पिनाका क्या है? एक रॉकेट लॉन्चिंग सिस्टम है। उसके अलावा डी आर डी ओ ने निर्भया मिसाइल, जो कि एक सब सोनिक क्रूज मिसाइल है, उसका भी सफल परीक्षण किया था। कहां से? ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप से। और चलो एक प्रश्न का जवाब दो, देश का पहला स्वदेशी ड्रोन डिफेंस सिस्टम अभी तैयार किया गया है, क्या नाम है उसका? उसका नाम इंद्रजाल है और उसको बनाया है हैदराबाद की ग्रीन रोबोटिक्स ने, याद रखना ये। अच्छा बताइए, अभी हाल ही में फ्लिपकार्ट ने कैश ऑन डिलीवरी भुगतान को डिजिटाइज करने के लिए किसके साथ समझौता किया? तो आंसर होगा फोनपे के साथ में। तो अभी फ्लिपकार्ट ने कैश ऑन डिलीवरी ऑर्डर के लिए contactless scan and pay feature launch करने के लिए भी फोनपे के साथ समझौता किया है। तो अब इससे होगा क्या? तो फोनपे के क्यू आर कोड समाधान का उपयोग करके वो ग्राहक जिन्होंने कैश ऑन डिलीवरी का ऑप्शन चुना है, वो डिलीवरी के समय किसी भी यू पी आई एप्लीकेशन के माध्यम से डिजिटली पेमेंट कर सकेंगे। और फ्लिपकार्ट से आपको अभी याद होगा इसने शॉप्सी एप्लीकेशन को लॉन्च किया था, जिससे आप बिना किसी निवेश के अपना ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर बेंगलुरु में मिलेगा, इसके सी ई ओ कल्याण कृष्णमूर्ति हैं। वैसे फोनपे का हेडक्वार्टर भी बेंगलुरु में है, लेकिन इसके सी ई ओ समीर निगम हैं। बताइए अभी हाल ही में भारतीय सेना ने फायरिंग रेंज का नाम किस बॉलीवुड अभिनेत्री के नाम पर रखा है? तो आंसर होगा विद्या बालन। तो अभी भारतीय सेना ने कश्मीर में अपनी एक फायरिंग रेंज का नाम बॉलीवुड अभिनेत्री विद्या बालन के नाम पर रख दिया है। तो ये विद्या बालन फायरिंग रेंज जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले के गुलमर्ग में स्थित है और यह फैसला भारतीय सिनेमा में उनके योगदान को देखते हुए लिया गया। प्रियंका चोपड़ा से क्या याद आता है? अभी इन्होंने एक बुक लिखी है अनफिनिश्ड नाम से। दिया मिर्जा तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की ब्रांड एम्बेसडर हैं ही सही। चलो आप तो ये बताओ यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वैसे भारतीय सेना प्रमुख हमारे मनोज मुकुंद नरवणे हैं और हमारे एयर चीफ मार्शल कौन है? राकेश कुमार सिंह भदौरिया। और करमवीर सिंह हमारे नौसेना प्रमुख हैं। अच्छा बताइए अभी हाल ही में मेघालय का बारहवां जिला किसे घोषित किया गया? तो आंसर होगा मैरंग को। तो मैरंग ये मेघालय का नया बारहवां जिला होगा। और आपको याद होगा अभी कर्नाटक का इकतीसवां जिला कौन सा बना था? विजयनगर बना था। पंजाब का तेईसवां जिला पूछेंगे तो मलेरकोटला। और तमिलनाडु का अड़तीसवां जिला कौन सा बना था? मयिलादुथुरई। मेघालय की कैपिटल शिलोंग होती है, मुख्यमंत्री कॉनराड संगमा हैं, गवर्नर हैं सत्यपाल मलिक। अच्छा, सत्यपाल मलिक को सत्यदेव नारायण आर्य से कंफ्यूज मत करना, सत्य सत्य के चक्कर में मत रहना। तो सत्यदेव नारायण आर्य ये अभी तक हरियाणा के क्या थे, गवर्नर थे। अभी आपको बताया आठ राज्यों के गवर्नर चेंज हो गए, जिसमें चार के तो नए बन गए बिल्कुल, चार के इधर उधर भाग गए। तो सत्यदेव नारायण आर्य पहले हरियाणा के थे, अब ये त्रिपुरा के बन गए हैं। त्रिपुरा के पहले कौन थे? रमेश बेस थे, जो अभी झारखंड चले गए हैं। और अभी हरियाणा में नए कौन बन गए ये कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताओ। बताइए, जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए अंडर टू कोएलिशन में शामिल होने वाला भारत का पांचवा राज्य कौन सा बन गया है? तो आंसर होगा महाराष्ट्र। तो अंडर टू कोएलिशन में कई सारे कंट्री हैं और कई सारे शहर भी हैं, मतलब जरूरी नहीं है कि देश ही ज्वाइन करे, शहर या राज्य भी ज्वाइन कर सकता है। और इसमें जैसे अमेरिका के भी कई सारे शहर हैं, चाइना के भी कई सारे शहर हैं। भारत के चार राज्य ऑलरेडी इसको ज्वाइन कर चुके हैं, जैसे कि छत्तीसगढ़, जम्मू कश्मीर, तेलंगाना, पश्चिम बंगाल, और अब महाराष्ट्र पांचवा बन गया है। वैसे जम्मू कश्मीर अब यूनियन टेरिटरी बन गया, तो उस अंदाजे से देखेंगे तो ये चौथा बन जाएगा, लेकिन मैं आपको जनरल बात बता रहा हूँ। और अंडर टू कोएलिशन जो है ये जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए काम करता है और पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट को लागू करने के लिए काम करता है ये। फिर बताइए, अभी हाल ही में केंद्र सरकार ने सार्वजनिक उद्यम विभाग को किस मंत्रालय का हिस्सा बना दिया है? तो आंसर होगा वित्त मंत्रालय। तो अभी केंद्र सरकार ने सार्वजनिक उद्यम विभाग यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक एंटरप्राइजेज, जो पहले भारी उद्योग यानी कि हैवी इंडस्ट्री के अंदर आता था, लेकिन अब उसे उठा करके वित्त मंत्रालय का हिस्सा बना दिया है। Heavy industry, heavy industry minister कौन है हमारे? भारी उद्योग मंत्रालय के मंत्री कौन है? महेंद्र नाथ पांडे हैं। तो देखो, इससे पहले वित्त मंत्रालय में पांच विभाग आते थे, अब ये एक और जुड़ गया, तो इस तरह से वित्त मंत्रालय में कितने विभाग हो गए? छह विभाग हो गए। अच्छा, अभी नवीनतम मंत्रालय कौन सा बना था? सहकारिता मंत्रालय बना था, जिसके मंत्री बनाए गए अमित शाह को। बाकी रेल मंत्री हमारे कौन बन गए हैं? अश्विनी वैष्णव बन गए। शिक्षा मंत्री कैसे याद करा था? शिक्षा ही धर्म है, तो धर्मेंद्र प्रधान आंसर होगा। और खेल मंत्री कौन बन गए हैं? अनुराग ठाकुर बन गए हैं। अच्छा, एक प्रश्न मैं आपसे पूछूं क्या? चलो बताओ, भारत में सर्वाधिक बजट किस वित्त मंत्री के द्वारा प्रस्तुत किया गया? तो याद रखना मोरारजी देसाई के द्वारा दस बार किया था इन्होंने। और अगर आपसे पूछा जाए ना एग्जाम में कि भारत का पहला बजट ये किस वित्त मंत्री के द्वारा प्रस्तुत किया गया था, तो आर के षणमुखम चेट्टी के द्वारा, याद रखना ये। और वर्तमान में हमारी वित्त मंत्री तो निर्मला सीतारमण है ही सही। बताइए, हाल ही में चर्चा में रहा जेबेल अली बंदरगाह ये किस देश में है? तो आंसर होगा यूनाइटेड अरब अमीरात में। तो यूनाइटेड अरब अमीरात के शहर दुबई में स्थित दुनिया के सबसे बड़े बंदरगाहों में शामिल जेबेल अली बंदरगाह पर एक मालवाहक जहाज में विस्फोट हो गया और ये विस्फोट इतना भयानक था कि पच्चीस किलोमीटर दूर तक की इमारतें हिल गई, वहां पे कंपन हो गया। तो सिंपल सा याद रखना, प्रश्न एग्जाम में आएगा तो ऐसे ही आएगा, जेबेल अली बंदरगाह ये किस देश में है? यूनाइटेड अरब अमीरात में है। और क्यों आएगा प्रश्न? क्योंकि ये चर्चा में रहा, और क्यों चर्चा में रहा मैंने आपको बता दिया। और विस्फोट से आपको याद होगा दो हज़ार बीस की बात है, लेबनान की राजधानी है बैरूत, वहां पे भी विस्फोट हुआ था बड़ा खतरनाक। वहां पे अमोनियम नाइट्रेट का विस्फोट हुआ था, बहुत भयानक विस्फोट था, आपने न्यूज वगैरह में देखा भी होगा उसको। यूनाइटेड अरब अमीरात के देखो इसकी कैपिटल अबू धाबी है। और अभी यूनाइटेड अरब अमीरात का मंगल मिशन का नाम क्या है पूछेंगे तो होप मिशन है। और होप पोर्टल ये भारत के किस राज्य ने शुरू किया था? उत्तराखंड ने। उसके अलावा अरब जगत का पहला परमाणु संयंत्र, इसका नाम है Barakah nuclear power plant, United Arab अमीरात में स्थापित किया गया। और आपको पता है पिछले बार जो तेरहवां I P L था वो यूनाइटेड अरब अमीरात में ही हुआ था, जिसको जीता था मुंबई इंडियंस ने। इस बार ये भारत में चल रहा था, लेकिन अब कहा गया इसके जो बचे हुए मैच हैं कोविड नाइन्टीन के कारण कहा गया था बचे हुए मैच यूनाइटेड अरब अमीरात में ही कराए जाएंगे। उसके अलावा टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जो कि दो हज़ार इक्कीस में होने हैं वो भी यूनाइटेड अरब अमीरात में ही होंगे, पहले ये भारत में होने थे। अच्छा बताइए, अठारह सौ सत्तानवे में कांग्रेस के अध्यक्ष के रूप में सेवा देने वाले अधिवक्ता का नाम क्या है जिनके जीवन पर एक फिल्म बनाई जा रही है? तो आंसर होगा सर चेट्टूर शंकर नायर। तो सर चेट्टूर शंकर नायर ये मद्रास हाईकोर्ट में एक न्यायाधीश थे और अठारह सौ सत्तानवे में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के शुरुआती अध्यक्षों में से एक थे। और अभी फिल्म निर्माता जो हैं करण जौहर, उन्होंने इनकी बायोग्राफी बनाने की घोषणा की है। और आपको बता दूं नायर ने अपनी बुक गांधी एंड एनार्ची में जनरल डायर पर जलियांवाला बाग हत्याकांड में हुए अत्याचारों के लिए जिम्मेदार होने का आरोप लगाया था। उन्होंने जनरल डायर के खिलाफ केस भी लड़ा था। नाम है सर चेट्टूर शंकर नायर।